हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही खुश हैं और मस्त मन लगाकर पढ़ाई कर रहे हैं। मैं पूनम प्रजापत रसायन विज्ञान की कक्षा बारहवीं में आप सब बच्चों का स्वागत करती हूँ। बच्चों, आप सब बहुत खुश हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक और कमेंट जल्दी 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 करो और जितने बच्चे जल्दी से जल्दी जुड़ सकते हैं फटाफट जुड़ते जाए। देखिए जल्दी से जल्दी, जितना जोश और उमंग मुझे यहाँ आप लोगों को दिखा, आप लोगों में दिखाई दे रही है, मैं चाहती हूँ कि इसी जोश के साथ आप अंत तक मेरे साथ बने रहें। ओके, तो बच्चों शुरू करेंगे अपना पढ़ाई का सिलसिला, जिसमें अपन क्या-क्या पढ़ने वाले हैं और क्या पढ़कर आए हैं उसका क्विक रिवीजन भी देंगे। ठीक है, तो आप सोचो कि हमेशा मैम आते से ही पहले पिछले क्लास का रिवाइज कराती है, क्यों? क्योंकि अगर टीचर जो करता है तो बच्चे भी वही करते हैं, क्योंकि एक टीचर की परछाई बच्चों में ही नजर आती है, राइट ना? इसलिए मैं चाहती हूँ कि मेरे बच्चे बिल्कुल वैसे ही करें जैसे हम कर रहे हैं। तो आप सब भी रिवीजन करेंगे साथ साथ में और नोट्स भी बनाएंगे। ठीक है, डन। ओके, तो चलते हैं, फटाफट रिवीजन करेंगे, उसके बाद आज हम क्या पढ़ने वाले हैं उन टॉपिक्स को देखेंगे और then हम आगे अपना कार्यक्रम शुरू करेंगे। तो सबसे पहले अपन लोगों ने लास्ट क्लास जो हुई है उनमें क्या-क्या पढ़ लिया, सॉल्यूशन, सॉल्यूशंस के प्रकार, प्रकार के बाद में सांद्रताएं और सांद्रताओं के बाद में विलयता, विलयता में द्रव की, ठोसों की द्रव में, गैसों की द्रव में विलयता, उनका प्रभाव, किसका कितना इफेक्ट किस पर पड़ता है, इन सबको देखा। गैसों का नियम, जब गैसों के लिए द्रव में विलयता देखी तो वहां एक इंपॉर्टेंट रूल पड़ा, हेनरी का नियम, और साथ ही जब द्रव की द्रव में विलयता देखी तो वहां पर पड़ा राउल्ट का नियम। ये था हमारा अब तक का सारा टॉपिक जो हमने पढ़ लिया है, राइट। ऐसे ही मैं चाहती हूं कि मेरे बच्चों को भी याद हो जाए कि वो क्या-क्या पढ़ चुके हैं। करेंगे ना तो फटाफट कमेंट में लिखो जल्दी जल्दी, यस मैम, ओके जी ओके। चलते हैं आज बच्चों हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो वो कुछ इस प्रकार है। बच्चों हम आज ठोसों की द्रव में विलयता और वाष्प दाब को पढ़ेंगे, राइट। ठोसों की द्रव में विलयता और वाष्प दाब, यानी कि ठोस की द्रव की द्रव में विलयता में हमने देखा था कि द्रव की द्रव में विलयता जब होती है तो जो विलयन में घटक होते हैं ए और बी, आपने जो भी विलय ला रहे हैं उनका कितना इफेक्ट होता है किसी भी सॉल्यूशन के अंदर।
तो वैसे ही यहाँ पर जब घटक द्रव मिलाया गया और ठोस मिलाया गया तो उसमें क्या अंतर आया वो देखेंगे। साथ ही हम लोग ये भी डिस्कस करेंगे कि द्रव में द्रव मिलाया जाता है तो वाष्प दाब में क्या होता है और द्रव में ठोस मिलाया जाता है तो वाष्प दाब में क्या परिवर्तन होता है। तो ये टॉपिक जो है वो आपको क्लियरली समझ में आए, इसके लिए मैं बहुत ही शॉर्ट नोट तरीके से और जो टॉपिक आपकी बुक में है उसको पूरा कवर करते हुए आगे बढ़ूंगी। तो मेरे साथ लास्ट तक बने रहना। इतना ही जोश जो अभी मुझे दिखाई दे रहा है सब बच्चों में, वैसे ही बच्चों फटाफट देखते हैं आगे। और अब दूसरा टॉपिक जो होगा वो क्या होगा आपका, आदर्श और अनादर्श विलयन। ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा यहाँ से भी क्वेश्चन आता है। ये जो टॉपिक्स मैंने अब तक आपको पढ़ाए हैं उन सब में जो क्वेश्चंस है वो साथ-साथ में बता रही हूँ, तो बच्चों साथ-साथ बेटा लिखते जाना, ओके। आप बहुत समझदार हैं, मुझे इसमें कोई शक नहीं है, फिर, फिर भी मेरा फर्ज है इसलिए मैं बार-बार आपको कह रही हूँ। चलते हैं, शुरू करते हैं अपना टॉपिक जो क्या है, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। उसमें अपन सबसे पहले जो अपना ठोस की द्रव में, ठोसों की द्रव में विलेयता और वाष्प दाब था, उसमें अपन ने उससे पहले जो नियम पढ़ा था राउल्ट और हेनरी का नियम, यहाँ से क्वेश्चन आता है कि इन दोनों में क्या समानता है। दो नंबर का क्वेश्चन आता है बच्चों, तो फटाफट देखो कि समानता क्या होती है। तो जरा ध्यान देंगे बच्चों कि राउल्ट के नियम के अनुसार क्या होता है और हेनरी के नियम के अनुसार क्या होता है, इनकी विशेष स्थिति दोनों में क्या है, ध्यान देना। राउल्ट जो, जो नियम दिया था वो द्रवीय विलयनों में द्रव या ठोस था, और जबकि हेनरी ने कहा कि द्रवीय विलयनों में ही द्रव के अंदर क्या मिलाया गया था, गैस, राइट। वहां पर देखा गया कि द्रवीय विलयन जब थे उनमें जितने भी घटक थे वो घटकों का मोल अंश उसके दाब के क्या था, आंशिक दाब के समानुपाती था। वहीं पर हेनरी ने कहा कि जब कोई भी गैस किसी द्रव में मिलाई जा रही है तो गैस के घटक का आंशिक दाब उसके मोल अंश के बराबर होता है। तो सबसे पहले राउल्ट ने क्या कहा था, तो वही जो हमने अभी पढ़ा है, किसी विलयन में उसके वाष्पशील घटक का वाष्प दाब उसके मोल अंश के समानुपाती होता है, से पी आई समानुपाती किसके बराबर, X I P naught I. जरा ध्यान देना, यहाँ पर आप ध्यान देंगे, आप यहाँ पर क्या ध्यान देंगे, आप ये बात में ध्यान देंगे कि यहाँ पर अपने पास जो पी आई लिखा गया है और वो इनिशियल स्टेट है और वहीं पर अपन लिख रहे हैं X I P naught I.
राइट। अब बच्चों ये जो अपने पास पी नोड है, आप इसको ऐसे भी लिखकर समझ सकते हैं, पी आई समानुपाती क्या, एक्स आई, जो घटक उसका आंशिक वाष्प दाब उसके किसके समानुपाती है, मोल अंश के, उसी घटक के। आई का तो आई लिखा ना, वहीं पर ये समानुपाती स्थिरांक जब हटाया तो अपन ने क्या लगा दिया, पी नोड लगा दिया। तो यहाँ पर सिमिलरली बात समझ में आ गई, ये बात क्लियर हो गई। केवल क्या अलग है, पी नोड, और पी नोड आप सब जानते हैं क्या होता है, शुद्ध विलायक का वाष्प दाब। क्लियर। आगे चलते हैं, आगे अपन जो हेनरी का नियम है उसको देखते हैं। हेनरी ने क्या कहा, गैसों के लिए दिया, सिमिलरली कहा पी क्या होता है बराबर क्या कहा गया कि P जो है वो KH की, यानी कि P जो है समानुपाती X, P क्या है उस गैस के विलयता जो है उसका क्या है आंशिक दाब, और हम X क्या है उसकी विलयता, राइट, वो समानुपाती है। और जिसको समानुपाती स्थिरांक को हटाकर वहां क्या लगा दिया मेरे राजा बच्चों, के एच लगा दिया। तो यहाँ पर राउल्ट का नियम क्या कह रहा था, राउल्ट का नियम कह रहा था P समानुपाती X तो था, यानी अपन यहाँ A लिख दें, यहाँ भी A लिख दें, यहाँ भी A लिख दें, यहाँ भी A, लेकिन जब राउल्ट की बात आती है, जब किसकी बात आती है, राउल्ट की बात आती है, तब क्या हो जाता है प्यारे बच्चों, P बराबर P नोड, जैसे ये A है ना, P node A X A, वहीं पर हेनरी की जब बात आती है तो वो लिख देता है क्या, पी ए, इसकी जगह मैं यहाँ पर लिख के दिखा देती हूँ आपको, ऊपर थोड़ा सा देख लेना, पी ए बराबर क्या, के एच एक्स ए, यानी कि यहाँ पर केवल के एच और पी नोड में ही अंतर है, बाकी दोनों बातें सिमिलर है। और सेकंड थिंग जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है, वो है आपकी क्या, वो गैसों के लिए है और ये किसके लिए है बच्चों, ये है आपके द्रवीय विलयन में ठोस या द्रव के लिए, राउल्ट और हेनरी। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। सेकंड पॉइंट यहाँ पर ये लिख रखा है, समानुपाती स्थिरांक के एच और पी नोड आई में ही भिन्नता है। उसके बाद में ये दोनों विशेष परिस्थितियों में के एच का मान पी आई के मान के बराबर होता है। सही बात है, जैसे विलायक की प्रकृति पर निर्भर करता है ना किसका मान, पी नोड का मान, वैसे ही के एच का मान भी क्या होता है, गैस की प्रकृति पर निर्भर करता है। क्लियर, बात समझ में आ गई। तो मेरे प्यारे बच्चों फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे। डन, चलते हैं आगे। अब क्या है, ठोस पदार्थों का द्रव में विलयन एवं उनका वाष्प दाब, यहाँ पर अपन आते हैं। ठोस पदार्थ जो अपन लेते हैं, है ना, किसी भी किसमें बेटा, एक पात्र में अपन क्या करते हैं, अपन इसको ऐसे समझ सकते हैं, जैसे अपने पास क्या है, एक शुद्ध विलायक है और इसके अंदर अपन ने क्या डाल दिया है, इसके अंदर अपन ने विलय डाल दिया है जो ठोस है। ठीक है बच्चों, जैसे ही आपने विलय डाला, उसके अंदर आपने शुद्ध अवस्था में देखा कि इसके कण जो है वाष्पशील कणों की संख्या ज्यादा है। जैसे ही आपने ठोस पदार्थ डाल दिया, विलय डाल दिया, तो कणों की मात्रा में क्या आ गई बच्चों, कमी आ गई। क्या आ गई? ठोस के जो कण हैं उनमें क्या आ गई बच्चों, कमी आ गई। इसका मतलब जब शुद्ध अवस्था में कोई भी विलायक होगा तो उस विलयन का वाष्प दाब हमेशा किससे, विलयन की तुलना में ज्यादा होगा। शुद्ध विलायक का वाष्प दाब विलयन के वाष्प दाब की तुलना में हमेशा अधिक होगा, क्योंकि उस समय उसके अंदर कोई भी अशुद्धि नहीं मिलाई गई है। डन। फटाफट देखो जल्दी से, तो ये क्या कहना चाहता है कि अपन जब भी ठोस को द्रव में मिलाते हैं तो कुछ एग्जाम्पल्स जैसे अपन लिखते हैं सोडियम क्लोराइड लाइक Na, अपन किसकी बात करते हैं, NaCl की, राइट है ना, ग्लूकोज की C six H बारह ओ सिक्स की, यूरिया N H two C O N H two की, है ना, आदि जल में जब विलय करते हैं, आयोडीन गंधक आदि ठोस का कार्बन डाइऑक्साइड में विलयन, इस प्रकार के विलयन जो है वो क्या है, ठोस पदार्थों का द्रव में विलयन है, जो क्या होते हैं, वाष्पशील नहीं होते। जो वाष्पशील नहीं होते हैं, ध्यान रखो, ये पदार्थ वो हैं जब आप पानी में इनको डिसॉल्व करोगे तो ठोस हैं, साथ में घुलते हुए नजर तो आएंगे, लेकिन जब आप इसे हीट करोगे, ध्यान देना बच्चों, जब आप इन्हें गर्म करोगे तो ये क्या नहीं होंगे, उस समय ये क्या नहीं होंगे, वाष्पशील नहीं होंगे, जिसकी वजह से जो कण वाष्पशील थे उनके साथ भी ये जुड़ करके उनको भी नीचे बैठा देते हैं, राइट। कहते हैं ना कोई चीज अच्छी होती है लेकिन किसी चीज बुरी चीज के साथ जुड़ जाती है। जैसे एक एप्पल है, कटोरी में रखा, सब एप्पल सही थे, एक एप्पल गंदा था, उसके पास वाला गंदा हो जाएगा ना, खराब हो जाता है ना। वैसे ही ऐसा है कि आपने अशुद्ध पदार्थ मिलाया तो शुद्ध पदार्थ में थोड़े कण तो वो अशुद्ध पदार्थ उसके साथ जोड़ेगा और उनको भी क्या कर लेगा, अपने जैसे बना लेगा, भले ही सारे खराब ना हो लेकिन कुछ को नीचे बैठा देता है। तो क्या होगा, वाष्प दाब जो पहले शुद्ध अवस्था में जो काम हो रहा था वो अब अशुद्धि या अवाष्पशील पदार्थ मिलाने पर नहीं होता है। डन। तो फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी से देखें, और आपको वो ये जो डायग्राम है इसका भी आप स्क्रीनशॉट लेंगे। जैसे ये शुद्ध है तो इस समय इसके कण जो है ज्यादा वाष्पशील हो रहे हैं, वहीं आपने विलय मिला दिया तो कणों को क्या कर दिया इसने, कणों को नीचे बैठा दिया, जिसकी वजह से क्या नहीं हो रहा है, उतनी वाष्पशीलता नहीं हो रही है, यानी वाष्प दाब में क्या आ जाती है, कमी आ जाती है। नीचे लिखाया गया है उपस्थिति के कारण विलायक के वाष्प दाब में कमी है, अतः विलायक का वाष्प दाब भी कम हो जाता है, राइट। चलते हैं आगे, फटाफट स्क्रीनशॉट हो चुका होगा, आगे बढ़ते हैं। अब क्या कह रहा है, जैसे ही आपने क्या किया, कोई अवाष्पशील पदार्थ मिलाया तो क्या हो गया, अब हम थोड़ा सा देख लेते हैं क्या कहना चाहता है कि विलायक के वाष्प दाब में यह कमी विलायक में उपस्थित अवाष्पशील विलय के ऊपर ही निर्भर करती है। नोटेड नोटेड, अवाष्पशील विलय मिलने के कारण ही ये कमी हो रही है, राइट। अब चलते हैं आगे। तो राउल्ट के अनुसार हम जानते हैं किसी भी विलयन के प्रत्येक वाष्पशील अवयव का आंशिक वाष्पदाब उसके मोल अंश के समानुपाती होता है, राइट। मैंने कहा था जैसे कि एक अपन क्या कहते हैं, अपन एक बीकर लेते हैं जिसमें ए बी सी तीन घटक लेते हैं, तो इनका प्रत्येक का आंशिक वाष्पदाब उसके मोल अंश के ही क्या होता है, समानुपाती होता है। बात क्लियर हो गई। तो चलते हैं आगे। ये जैसे अवाष्पशील घटक ए और दो को मानो तो उसमें अपन क्या कर सकते हैं, जैसे P1 जो होता है समानुपाती x1, तो P1 बराबर x1 P naught one, आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं। कैसे, P1 is equal to P naught one X one, right. बात समझ में आ गई होगी। अतः P naught one जो है वो शुद्ध अवस्था में वाष्प दाब है, समानुपाती स्थिरांक के बराबर होता है। क्लियर। चलो फटाफट स्क्रीनशॉट मारो जल्दी से जल्दी जल्दी। ओके जी ओके, आगे चलते हैं। अब इसका ग्राफ, कि ये ग्राफ कैसा होता है, यानी कि अगर आप शुद्ध अवस्था में किसी भी मोल अंश और उसकी वाष्प दाब के मध्य ग्राफ खींचेंगे तो वो ग्राफ हमेशा स्ट्रेट आएगा, साथ ही बढ़ता हुआ नजर आएगा। कैसे, सामने स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है। जैसे शुद्ध विलायक है उसका वाष्प दाब सदैव क्या होता है, अधिकतम होता है, किसकी तुलना में, विलय के या विलयन के वाष्प दाब के। जैसे अपन पी नोड वन लिखते हैं ना, और फिर अपन लिख देते हैं पी नोड टू, तो पी नोड वन शुद्ध विलायक का वाष्प दाब है और पी नोड टू शुद्ध विलय का वाष्प दाब है, जो हमेशा कम होगा और एक क्या होगा, ज्यादा। ये मैंने आपको कहाँ बताया था, ये मैंने जब राउल्ट के नियम को सिद्ध किया था गणितीय रूप में, तब मैंने वहां पर आपको बताया था कि घटक जब भी आप दो लेंगे तो कितना भी दोनों वाष्पशील हो, लेकिन एक वाष्प दाब को क्या करता है, कम, और शुद्ध अवस्था में वाष्प दाब हमेशा ज्यादा होता है। इसलिए अपने एक तिरछी लाइन निकाली थी, आपको यदि याद हो तो मैं एक सैंपल आपको बना के दिखा रही हूँ। इस तरह से मैंने बनाया था आपके पास सामने, और वहां पर लिखा था पी नोड वन, यहाँ लिखा था पी नोड टू, और यहाँ पर लिखा था P is equal to P one plus P two. याद होगा, बात समझ में आ गई, ये सैंपल याद आ गया ना? बिल्कुल बिल्कुल। फटाफट कमेंट में मेरे साथ साथ मेरे बच्चे लिखते जाएंगे कि हम लोग क्या क्या पढ़ के आए हैं और आपको कितना अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है या नहीं। जल्दी से बच्चों, जल्दी से चलें आगे। ओके जी ओके, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे। बात समझ में आ गई ना? ये लिख रहा है यदि कोई विलयन सभी सांद्रताओं के लिए क्या करता है, पालन करता है, तो वाष्प दाब सरल रेखा के रूप में शून्य से शुद्ध विलायक के वाष्प दाब तक बढ़ जाता है, शून्य से शुद्ध विलायक के वाष्प दाब तक बढ़ जाता है। ओके, क्लियर हो गई। ध्यान रखो हमेशा शुद्ध विलायक का वाष्प दाब जो होता है वो अधिकतम होगा किसकी तुलना में बच्चों? विलयन के वाष्प दाब की तुलना में, राइट। फटाफट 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 स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि बात समझ में आ जाए। क्लियर? अब चलते हैं हम आगे। अब हम लोग क्या पढ़ेंगे? जैसे बच्चों एक बात सुनना, जरा ध्यान देना, टॉपिक पर कैसे आए। अपन ने क्या पढ़ा? ठोस जो पदार्थ है उसको द्रव में डाला, जैसे ही डाला तो उसके वाष्प दाब में कमी आ गई, या फिर हो सकता है वृद्धि, जो भी हो पता नहीं, कमी या वृद्धि जो भी हुई, जैसे ही वो हुई तो जो राउल्ट का नियम कहता है उसमें क्या हो गया, थोड़ा सा परिवर्तन आया। जैसे ही परिवर्तन आया तो वहां पर दो प्रकार के विलयन सामने आ गए, एक आया आदर्श और एक आया अनादर्श, राइट। तो राउल्ट के नियम को जब हम लोग द्रव्य विलयनों में पढ़ रहे थे तो वहां पर उसने दो विलयनों के बारे में बताया जो क्या नाम थे, आदर्श और अनादर्श। ये राउल्ट के नियम से निकले हैं बच्चों, तो ध्यान देना, मैं टॉपिक को कनेक्ट कर रही हूँ, ऐसा फील नहीं आना चाहिए कि ये क्या पढ़ रहे हैं हम। नो, राउल्ट के नियम से हमने निकाला है क्या, आदर्श और अनादर्श विलयन। अब आदर्श और अनादर्श विलयन में सबसे पहले अपन देखेंगे कि आदर्श जो विलयन होता है उसकी परिभाषा क्या होती है। बच्चों ध्यान दो, हम लोग कई बार सुनते हैं ना, ये आदर्श बच्चा है, ये आदर्श स्टूडेंट है, है ना। मतलब कि एक विद्यालय में यदि कोई आदर्श स्टूडेंट है, इसका मतलब क्या है, विद्यालय में लगाए गए सारे नियमों को विद्यार्थी फॉलो कर रहा है, तभी वो क्या है, एक आदर्श स्टूडेंट है, राइट। आप सब तो आदर्श हैं क्योंकि आप सब मेरे साथ इतने अच्छे से पढ़ रहे हो तो आदर्श ही हो। लेकिन अपन कहते हैं ना कि आदर्श जो किसी भी नियम को बनाया गया उन नियमों को फॉलो करता है तो आदर्श है, यदि नहीं करता वो अनादर्श है। तो ये विलयन जो अपन ने दिए हैं आदर्श और अनादर्श, वो कहाँ से निकले, राउल्ट के नियम से। तो इसका मतलब ये किसको फॉलो करने चाहिए, राउल्ट के नियम को। अगर फॉलो कर रहे हैं सॉल्यूशंस तो होंगे आदर्श, अगर नहीं कर रहे हैं तो क्या होंगे राजा, अनादर्श विलयन होंगे। क्लियर? तो आदर्श विलयन क्या होंगे, जो सांद्रता ताप की हर स्थिति में किस नियम को, राउल्ट के नियम को फॉलो करते हैं, वो आदर्श विलयन कहलाते हैं। ऐसे सभी विलयनों को आदर्श विलयन कहते हैं। माना कोई विलयन दो अवयवों से मिलकर बना है, ए और बी, वो निम्न शर्तों का यदि पालन कर रहे हैं तो वो आदर्श, नहीं तो वो क्या है, अनादर्श हैं। तो चलते हैं नियम और शर्तें थोड़ा देख लेते हैं। पहला, सबसे पहले राउल्ट का नियम कहता है कि टोटल वाष्प दाब जो होता है विलय और विलायक के वाष्प दाब के योग के बराबर होता है। P naught one X one plus P naught two X two, इसे ए और बी से भी डिनोट किया जा सकता है। क्लियर? फर्स्ट। सेकंड ये कह रहा है कि कोई भी अवयव आपने लिया उसका आयतन, ध्यान देना, आयतन ए और बी के आयतन के योग के बराबर होना चाहिए, अर्थात अवयवों के आयतन में या विलयन के आयतन में कोई परिवर्तन नहीं हो। क्या कहना चाह रहा है मैं बताती हूँ। एक अपन लेते हैं सॉल्यूशन, ठीक है, इसके अंदर अपने को ए और बी दो घटक डालने हैं। जैसे ही आपने ए और बी घटक डाला तो ए बी सॉल्यूशन बन गया। ये तो है विलयन और ये है राजा आपके ए और बी घटक। डन जी। अब माना कि इसका वाष्प दाब और इसका वाष्प दाब जो है वो है पाँच और चार एम एम, ठीक है, इसका वाष्प दाब कितना होगा? अगर इंडिविजुअल इनको देखें तो नो आ रहा है, लेकिन जब इनको आपस में मिलाकर देखें तो भी नो ही आए, तो तो क्या है वो आदर्श विलयन है, क्योंकि वो कहता है कौन, राउल्ट, कि आदर्श विलयन वही होंगे जिनके क्या दाब परिवर्तित नहीं हो। सेकंड थिंग ये कह रहा है आयतन की बात, अगर इसका आयतन 10 एम एल है पूरे का तो इन दोनों को मिला के भी कितना होना चाहिए, 10 एम एल ही होना चाहिए, तो आयतन में भी कोई परिवर्तन नहीं होगा, तभी जाके वो क्या होगा। आप इसे इस इतना थ्योरी में ना लिखकर अगर आप शॉर्ट में चाहते हैं तो आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, डेल मिश्रण वी बराबर zero. Done, clear, okay right. मेरे बच्चों को बात समझ में आ गई। आयतन में नो चेंज यानी जीरो के बराबर। सेकंड क्या कहना चाहता है कि विलयन बनने के बाद जब दोनों अवयवों को मिलाया जाता है तो एंथैल्पी में भी कोई परिवर्तन नहीं हो, यानी कि डेल एच मिश्रण यानी कि जो सॉल्यूशन है आपका उसकी वैल्यू जो है वो भी किसके इक्वल होनी चाहिए, जीरो के इक्वल होनी चाहिए। नो चेंज, डेल का मतलब अंतर से है। विलय विलयन बराबर विलायक जो आपके पास घटक हैं उनका जो एंथैल्पी है, एंथैल्पी मतलब जब विलयन मिलाया जा रहा है या यूं कहा जाए कि विलयन बनाया जा रहा है तो ऊष्मा का अवशोषण और उत्सर्जन बराबर हो, जितना अवशोषण किया उतना उत्सर्जन होना, इनमें चेंज नहीं होना चाहिए। तो क्या कहलाता है, या तो अवशोषण हो या उत्सर्जन हो, उसमें कोई परिवर्तन नहीं हो। लास्ट पॉइंट क्या कहता है कि अवयव के जो कण हैं उनके मध्य पाया जाने वाला बंध, जैसे अपन लिखते हैं कि अपने पास कोई भी घटक है उसके अंदर बल जो है सॉल्यूशन में ए और बी के मध्य का जो बंध है वो बराबर होना चाहिए, एफ ए ए के बीच और एफ बी बी के बीच का जो बंध है उनके बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो दोनों के में क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, तभी वो आदर्श विलयन कहलाता है। राइट, बात समझ में आ गई होगी। तो फटाफट जो आपके सामने एक एग्जाम्पल रखा है उसे भी देख लें। कार्बन टेट्राक्लोराइड और सिलिकॉन टेट्राक्लोराइड का विलयन इस प्रकार के आदर्श विलयन है। बच्चों यहाँ से क्वेश्चन आता है कि आदर्श विलयन का उदाहरण दो। वैसे तो मैं आगे आपको अंतर भी बताऊंगी, तो फटाफट ऐसे ही जोश के साथ नोट्स बनाते रहिए और कमेंट करते रहिए, जल्दी से जल्दी जुड़ते रहिए। ओके, तो ये एग्जाम्पल एग्जाम में पूछा जाता है। दो तरीके से क्वेश्चन आते हैं, वो मैं ये टॉपिक खत्म होने के बाद बताऊंगी, तो मेरे साथ जुड़े रहो। ओके, तो ये बात क्लियर हो गई। कार्बन टेट्राक्लोराइड और S I C L four के विलयन जो है वो आदर्श विलयन की श्रेणी में आते हैं। अब चलते हैं अगला, अनादर्श विलयन। अब आपको आइडिया लग गया है कि अनादर्श विलयन क्या होंगे, तो मैं आपको बता देती हूँ कि अनादर्श विलयन वो होंगे जो राउल्ट के नियम का पालन नहीं करेंगे, राइट। सभी बच्चे आदर्श नहीं होते, कुछ बच्चे शरारती भी होते हैं, है ना, होना भी चाहिए जी। बच-, जिसने बचपन में शरारत नहीं की उसका बचपन भी क्या बचपन हुआ, राइट। तो अपने को देखना है कि जो राउल्ट के नियमों का पालन नहीं करते उन्हें हम अनादर्श विलयन कहते हैं। तो यहाँ पर भी वही लिखा है, पालन नहीं करते, और अनादर्श विलयन वे होते हैं जो चारों शर्तों को पालन नहीं करते। पहला शर्त क्या था जिसमें अपन ने क्या पढ़ा था कि राउल्ट के नियम की पालना नहीं हो, यानी कि जो अपने पास दोनों का जो कुल दाब हो वो इक्वल होना चाहिए, वो इक्वल नहीं होता है, यानी कि यहाँ पर ये बराबर का निशान की जगह कट हो जाएगा, यानी आगे लिखा ना पालन नहीं करता है, इसका ये पालन नहीं कर रहा है, क्लियर। फिर ये कहता है कि आयतन जो है, यानी कि आयतन जो उसका है वो बदल जाता है। तो अपन देखते हैं कि आयतन में परिवर्तन अपन लिखेंगे डेल मिश्रण is equal to बराबर क्या लिखेंगे, not equal to zero. Clear, बात समझ में आ गई होगी। चलते हैं आगे। अगला पॉइंट वही, एंथैल्पी में परिवर्तन नहीं होना चाहिए, यानी या तो अवशोषण या उत्सर्जन जब होता है तब उसमें परिवर्तन नहीं होना चाहिए, पर यहाँ परिवर्तन होता है, यानी कि अपन यहाँ भी डेल मिश्रण बराबर क्या लिखेंगे बच्चों, H is not equal to zero. परिवर्तन होगा, यानी परिवर्तन शून्य नहीं है, यानी कि कुछ ना कुछ परिवर्तन हो रहा है। डन। लास्ट में कहते हैं जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है एफ ए एक बी के बीच में जो होता है, एफ ए ए और एफ बी बी के बीच जो अट्रैक्शन होता है, अन्योन्य क्रियाएं होती है, वो भी आपस में इक्वल नहीं होती है, इनमें भी परिवर्तन हो जाता है, तो ये अनादर्श विलयन कहलाते हैं।
डन। फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी से बच्चों, ताकि बात क्लियर हो जाए। ओके जी, ओके, फटाफट देखते हैं अंतर की ओर। अंतर आपको स्क्रीनशॉट लेना है क्योंकि बाकी सब मैं बता चुकी हूँ। आदर्श विलयन में क्या होते हैं, कुल वाष्प दाब जो होता है विलय विलायक के वाष्प दाब के बराबर होता है, अनादर्श में नहीं होता। आयतन बराबर होता है, आयतन में कोई परिवर्तन नहीं होता, आदर्श है, जबकि आयतन में परिवर्तन होता अनादर्श है, राइट। एंथैल्पी में जो परिवर्तन होता है, एंथैल्पी में जो परिवर्तन होता है वो क्या है, इसमें पॉइंट्स तो देख ही लिए ना, सारे क्लियर हो गए। पहला जो है राउल्ट के नियम पालन नहीं करता, और ना उत्सर्जन ना अवशोषण, वहां दोनों होगा। यहाँ पर आयतन जो है वो परिवर्तन नहीं होगा, यहाँ पर आयतन परिवर्तित होगा। उसके बाद यहाँ पर आकर्षण बल जो है उनमें क्रियाओं में कोई परिवर्तन नहीं, यहाँ परिवर्तन होता है। साथ ही यहाँ पर बेंजीन और टोलिन का विलयन, यहाँ इथेनॉल और एसीटोन का विलयन होता है। ये टॉपिक आदर्श और अनादर्श का अंतर जो है वो क्लियर हो गया। दो नंबर का जो क्वेश्चन है वो आता है, फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी से, देखें ज्यादा समय को कंज्यूम ना करते हुए, और इसका भी स्क्रीनशॉट लेंगे। डन, ओके, फाइनली चलते हैं आगे। अब क्या है, अब आता है टॉपिक, अगर वो विलयन जो राउल्ट के नियम का पालन नहीं करते हैं तो फिर क्या होता है, क्या होगा फिर आगे चलकर, हम इसको आगे कैसे पढ़ेंगे। फिर हम उस टॉपिक को कुछ इस तरह से पढ़ेंगे। अपना जो टॉपिक होगा वो क्या होगा, आदर्श अनादर्श जो विलयन है उनमें क्या हो जाएगा अब विचलन। अगर कोई भी, कोई भी व्यक्ति रूल्स को फॉलो नहीं करता है, यानी रूल को ब्रेक कर रहा है, इसका मतलब वो क्या है, परिवर्तन हो गया, विचलन हो गया, बदलाव हो गया, राइट। ये बदलाव क्या है, कैसे होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, वो हम बात करते हैं। तो ध्यान से सुनेंगे कि अगर कोई भी विलयन राउल्ट के नियम का पालन नहीं कर रहा है, विलयन भी कैसा, द्रव में ठोस का विलयन जो है वो यदि आद राउल्ट के नियम का पालन नहीं करता है तो उस समय उसके वाष्प दाब में, या यूं कहूं कि राउल्ट के नियम से जो शर्तें थी वो या तो ज्यादा होगी या फिर कम, या यूं कहूं वाष्प दाब या ज्यादा होगा या फिर कम। तो कितने प्रकार का हुआ, दो प्रकार का हुआ बच्चों, ध्यान देंगे। दो प्रकार का विचलन होता है। पहला होता है धनात्मक विचलन। कौन सा बच्चों, धनात्मक विचलन। और दूसरा क्या होता है राजा, ऋणात्मक, ऋणात्मक विचलन।
क्लियर जी? धनात्मक विचलन का मतलब क्या? राउल्ट का नियम क्या कहता है, जरा ध्यान से देखो, ठीक है। राउल्ट का नियम कहता है बच्चों P is equal to P naught X, right. यहाँ अपन लगा दें आई, आई और आई, ठीक है जी, क्लियर हुई। अब यदि इस नियम को पालन नहीं कर रहा है तो कुल वाष्प दाब जो P total है या तो क्या धनात्मक है, इसका मतलब ज्यादा होगा किससे, A और किससे, A plus B से। बात समझ में आ गई, यस और नो? तो यहाँ ऋणात्मक में क्या होगा बच्चों, टोटल वाष्प दाब जो होगा सॉल्यूशन का वो क्या होगा, कम होगा किससे, घटकों से। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। क्लियर, टॉपिक क्लियर हो रहा है? फटाफट कमेंट में लिखो yes ma'am. Okay, first point clear. Second, अगर वाष्प दाब कम हो रहा है तो अपन देखेंगे कि आयतन में वाष्प दाब कम या ज्यादा हो रहा है। धनात्मक में हमेशा ज्यादा, ऋणात्मक में वाष्प दाब विलयन का हमेशा टोटल वाष्प दाब कम होगा। तो आयतन वाष्प दाब बढ़ा तो आयतन भी क्या होगा, बढ़ेगा, एंथैल्पी भी क्या होगी, बढ़ेगी। तो राइट, हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पर, डेल एच जो होता है अपने पास वो अंतर में अपन डेल एच मिश्रण का जो अपन लिखते हैं या यूं लिख सकते हैं डेल एच जो होता है, एंथैल्पी जो होती है वो क्या होगी, एच वन या यूं लिख दें H A plus H H B की क्या होगी, हमेशा क्या होगी, आप यहाँ लिख सकते हैं इस तरह से एच जो है टोटल एंथैल्पी जो है वो हमेशा क्या होगी राजा, ज्यादा होगी। तो यहाँ पर एंथैल्पी जो टोटल होगी वो क्या होगी, कम होगी किससे, ए और बी से। क्लियर। वहीं पर यदि अपन चलें तो आयतन की बात करें, टोटल आयतन भी ज्यादा होगा आयतन ए और आयतन बी से, वहीं पर टोटल जो आयतन होगा वो कम होगा किससे, आयतन ए और आयतन बी से। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गई? तो फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी से। एक चीज और थर्ड हो गई और फोर्थ पॉइंट क्या, अब अपन देखते हैं आकर्षण बल। आकर्षण बल क्या है, यानी कि अणुओं के मध्य आकर्षण बल। ध्यान देना बच्चों, अगर अपन देखें कि एक अपने पास पात्र है, ठीक है, और उस पात्र में अपने पास दो घटक ए और बी है, ठीक। जब आपने जल लिया और जल में कोई दूसरा पदार्थ डाला जो उसके अंदर घुल रहा है, अगर वो उसके अंदर घुल रहा है और एक उसके अंदर नहीं घुल रहा है, तो ध्यान देना जरा, आपके पास यदि वो ए और बी का बंध एफ ए ए और एफ बी बी का जो बंध होगा उसमें क्या फर्क आएगा, ध्यान देना। अगर ये क्या हो, ये बंध दुर्बल हो, दुर्बल हो तभी तो वो जल्दी से टूटेंगे और टूट कर आसानी से क्या हो जाएंगे, वाष्पशील हो जाएंगे। इसीलिए उसका वाष्प दाब बढ़ जाएगा और वाष्प दाब बढ़ना ही हम लोग क्या कहते हैं, धनात्मक विचलन। क्लियर बात समझ में आई? धनात्मक विचलन का क्या मतलब होता है, किसी भी विलयन के अंदर यानी आप दो घटक डाल रहे हैं तो एक घटक के कण आपस में टूटकर दूसरे के साथ जब जुड़ रहे होते हैं तो एक के टूटे टूटे तो वो वाष्पशील हुए, वाष्पशील होते ही वाष्प दाब बढ़ गया। जैसे एग्जाम्पल के लिए हम बात कर सकते हैं, एथेनॉल जो है उसके अंदर यदि आप एसीटोन डालते हैं तो क्या करता है, एसीटोन एथेनॉल के कणों को तोड़ देता है। तोड़ दिया तो कणों की वाष्पशीलता बढ़ गई और वाष्प दाब, तो ये बंध क्या होना चाहिए, दुर्बल होना चाहिए। तो अपन चौथे में क्या लिखेंगे, एफ ए बी के बीच का जो बंध होगा वो दुर्बल होगा, किसकी तुलना में राजा, एफ ए ए की तुलना में और एफ बी बी की तुलना में। बात समझ में आ गई होगी, क्लियर, ये बात समझ में आ गई। तो अब यहाँ पर क्या होगा, इसमें यहाँ पर एथेनॉल लिख लें, C two H five O H plus acetone C H three C double bond O C H three, acetone ketone, right. अच्छे से याद रखो एग्जाम्पल को। नेक्स्ट जो है इसके अंदर अपन क्या लिखेंगे, एफ ए बी के बीच का बंध ज्यादा होगा एफ ए ए और एफ बी बी की तुलना में। क्यों भाई, जैसे ही आप क्या करेंगे, किसी भी विलायक में विलय डालेंगे तो वहां पर यदि वो उसके साथ जुड़ जाता है, उसके बंध को तोड़ने की बजाय, यानी वाटर मॉलिक्यूल के बॉन्ड को तोड़ने की बजाय उसके साथ ही बंध बना लेता है, तो इसका मतलब बंध क्या हो गया, प्रबल हो गया। प्रबल होते ही क्या हो जाता है, बंध प्रबल होते ही वो टूटेगा नहीं, मॉलिक्यूल वाष्पित होंगे नहीं, तो वाष्प दाब में क्या आ जाती है, वाष्प दाब में क्या हो जाती है, बॉन्ड प्रबल होने से कमी आ जाती है। बात समझ में आई? मैं इसको आपको यहाँ पर थोड़ा सा आगे एक एग्जाम्पल देके समझाऊंगी कैसे बंध बन रहे हैं। चलते हैं, तो ये बात का फटाफट स्क्रीनशॉट लो ताकि बात क्लियर हो जाए। डन, ओके जी, आगे चलते हैं। जैसे मैंने कहा कि एथिल अल्कोहल यानी कि C two H five O H, ठीक है, और एसीटोन है C H three C double bond O और सी एच थ्री। अब ये इसके साथ बंध नहीं बना रहा है, ये इसको तोड़ रहा है। ये इसके अंदर डालेंगे ना तो ये इसके बंध को क्या करेगा, तोड़ देगा। तोड़ते ही इनके बीच का बंध क्या हो गया, इनके कणों के मध्य जब दोनों मिले तो एफ ए बी के बीच का बंध क्या हो गया, दुर्बल।
तो वाष्प दाब में क्या हो गई, वृद्धि हो गई। वहीं पर आप देखेंगे कि अपने पास एथेनॉल, ठीक है, या मैं यूं कहूं acetone, sorry, C H three C double bond O C H three ketone. अब इस कीटोन को यदि अपन किसके साथ, कार्बन टेट्राक्लोराइड के साथ जोड़ें तो अपन देखते हैं कि, या फिर क्लोरोफॉर्म के साथ जोड़ें तो अपन देखते हैं कि यहाँ पर क्या हो जाता है, हाइड्रोजन बंध बन जाता है। तो ये हाइड्रोजन जो बंध बना है तो ये तो इसके साथ जुड़ गया, तो ये बंध तो और प्रबल हो गया। जैसे ही ये एफ ए बी बंध क्या हो गया, प्रबल हो गया एफ ए ए और एफ बी बी से, तो हमने देखा कि यहाँ पर क्या हुआ, वाष्प दाब में कमी आ गई। बात समझ में आ गई। फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि बात समझ में आ जाए, ठीक है, क्लियर हो गई बात। चलते हैं आगे, जल्दी से देखो फटाफट फटाफट स्क्रीनशॉट ले लिया, ओके डन। आगे चलते हैं। अब अपन क्या देखेंगे, जैसे ही अपन ने आदर्श विलयन को देखा, अनादर्श विलयन को देखा, वहां धनात्मक और ऋणात्मक विचलन को देखा, तो अपन ने देख लिया कि वहां पर जो परिवर्तन हुआ वो तो क्लियर हो गया। तो अब जब ये परिवर्तन क्लियर हो चुके हैं तो इनको एक ग्राफिकल रूप में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे धनात्मक और ऋणात्मक विचलन को। तो धनात्मक विचलन के लिए धनात्मक जो विचलन है और क्या है अपना ऋणात्मक विचलन, राइट। अब धनात्मक ऋणात्मक जो विचलन है उनके लिए ग्राफ तो अपन ने पर्टिकुलरली ग्राफ तो अपन ने ये देखा हुआ है, ये ग्राफ देखा हुआ है ना बेटा सबने, बोलो जल्दी यस और नो, देखा हुआ है या नहीं, जल्दी बताओ जल्दी फटाफट, क्लियरली पता है ना ये सब तो आपको, राइट है ना। अपन ने यहाँ क्या लिखा था, पी टू, यहाँ क्या लिख दिया, पी वन नोड, ठीक है। आप यहाँ पर ऋणात्मक में भी सिमिलर ग्राफ तो बना लो, ठीक है, ये थोड़ा सा ऊपर चला जाएगा, हो गया, बात समझ में आ जाएगी, ठीक है जी। अब यहाँ पर अपन ने देखा कि यहाँ पर भी वो क्या है, P node one P node two.
है। यहाँ पर क्या होगा, x one x two, x one बराबर वन, एक्स टू बराबर जीरो, एक्स वन बराबर जीरो, एक्स टू बराबर वन। सिमिलरली यहाँ पर भी क्या होगा, अपने पास P1 है इधर, तो अपन यहाँ पर भी क्या कर देते हैं बच्चों, P1 ही कर देते हैं ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। P1 node, तो यहाँ पर लिख देते हैं P2 node, तो यहाँ पर भी x1 बराबर क्या होगा, वन, एक्स टू, ये तो पता है ना, इनको मैं एक को जीरो क्यों लिख रही हूँ, क्योंकि मोल अंशों का योग जो होता है, मोल भिन्नों का योग जो होता है वो सदैव क्या होता है, एक होता है। ठीक है, अब हमने कहा कि यहाँ पर इन दोनों को मिलाया, मिला दिया, ये भी इनको मिलाया, यानी कि यहाँ पर आया आपका टोटल वाष्प दाब P1 plus P2, right. यहाँ पर टोटल वाष्प दाब की आप बात करेंगे तो वाष्प दाब क्या हो जाएगा, सामान्य से ज्यादा, क्योंकि धनात्मक है, और P1 का भी क्या होगा ज्यादा, P2 का भी क्या होगा ज्यादा। बात समझ में आ गई, यस और नो, फटाफट बताओ, क्योंकि धनात्मक है, हर चीज की वैल्यू क्या होगी, वाष्प दाब क्या होगा, ज्यादा होगा। क्यों होगा, क्योंकि वहां पर जो कण है वो वाष्पशील ज्यादा है, उनके बीच का बंध दुर्बल है। ओके, वहीं पर ऋणात्मक की बात करूं तो यहाँ पर P total जो है वो P1 plus P2 के बराबर है, तो वो सामान्य से क्या होगा, कम, क्योंकि यहाँ पर एक सॉल्यूशन दूसरे में मिल रहा है और बंध प्रबल हो रहा है, तो यहाँ पर इसका भी कम और इसका भी क्या हो जाएगा, कम। बात समझ में आ गई। तो इस प्रकार अपन क्या कर सकते हैं, धनात्मक और ऋणात्मक विचलन को भी ध्यान में रखकर ज्ञात कर सकते हैं। बात क्लियर हो गई। तो फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी से जल्दी, क्योंकि ये ग्राफ जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके डन, चलते हैं आगे। अब चलते हैं अपन आगे, अपना अगला जो टॉपिक है वो है आपका स्थिर क्वांथी मिश्रण, या यूं कहूं विलयन। ये क्या है, आपने एक पात्र लिया बच्चों और उस पात्र में विलयन डाल दिया, ठीक है, एक सॉल्यूशन है, ठीक है, पर पता है ये सॉल्यूशन वो है जो एक निश्चित ताप पर दो अवस्थाओं को साथ में दिखाता है, वो द्रव में भी रहेगा और वाष्प में भी रहेगा, यानी कि एक समान ताप पर क्या करता है, द्रव में भी रहता है और वाष्प में भी रहता है। यानी ऐसे विलयन या यूं कहें ऐसे मिश्रण जो एक निश्चित ताप पर द्रव या वाष्प दोनों अवस्थाओं को प्रदर्शित करता है, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, स्थिर क्वांथी मिश्रण कहते हैं। कौन से मिश्रण कहते हैं राजा?
स्थिर क्वांथी, क्वांथी मतलब उबलना, उबलता है, उबलेगा उसी ताप पर, उसी पे तुरंत वाष्प में भी बदलेगा, तो उबलना और वाष्पन दोनों एक साथ हुआ, तो वह विलयन क्या कहलाते हैं, स्थिर क्वांथी मिश्रण कहलाते हैं। बात क्लियर हो गई। चलें आगे। तो इनको भी दो प्रकार से डिफाइन किया गया है, यानी स्थिर क्वांथी जो मिश्रण होते हैं वो भी दो प्रकार के होते हैं। वो क्या होते हैं, एक तो होते हैं आपके ऋणात्मक, ऋणात्मक स्थिर क्वांथी मिश्रण, और दूसरा होता है क्या, धनात्मक, धनात्मक स्थिर क्वांथी मिश्रण या विलयन। बात समझ में आ गई, क्लियर हो गई, दोनों प्रकार समझ में आए। अब ये प्रकार कैसे हैं, इनको डिफाइन कैसे किया गया वो भी समझेंगे। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि बात समझ में आ जाए। स्थिर क्वांति की परिभाषा क्लियर हो गई ना, एक ताप पर एक पदार्थ क्या होता है, वो विलयन द्रव और वाष्प दोनों की तरह व्यवहार करता है, स्थिर क्वांति के मिश्रण या विलयन कहलाते हैं। चलते हैं आगे। अब धनात्मक और ऋणात्मक स्थिर क्वांथी मिश्रण का मतलब क्या? राउल्ट के नियम में जो अनादर्श विलयन है, कौन सा अनादर्श विलयन है, उसमें जो क्या करता है, जो ऋणात्मक विचलन प्रदर्शित करता है, ऋणात्मक विचलन, वो हमेशा क्या होते हैं, धनात्मक स्थिर क्वांथी मिश्रण होते हैं। यानी कि धनात्मक स्थिर क्वांथी मिश्रण में दाब हमेशा क्या होता है, कम, जबकि ऋणात्मक स्थिर क्वांथी मिश्रण जो होते हैं उनका वाष्प दाब हमेशा क्या होता है, ज्यादा। स्थिर क्वांथी मिश्रण या विलयन। तो अपन देखते हैं कि यहाँ पर जब अपन बात कर रहे हैं तो यहाँ पर ये क्या होता है, धनात्मक विचलन प्रदर्शित करते हैं। बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी। अब धनात्मक और ऋणात्मक जो हैं उनके एग्जाम्पल्स क्या होते हैं, उससे पहले फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि बात क्लियर हो जाए, आपको बात समझ में आ जाए। अब धनात्मक में अपन देखेंगे कि जो शर्करा होती है, धनात्मक जो स्थिर क्वांथी होते हैं उनमें जो शर्कराएं होती हैं उनके अंदर अपन क्या मिला दें, यदि अपन शर्करा में क्या मिला दें, उसका किण्वन कर दें, तो अपन देखते हैं कि एथेनॉल और जो जल है वो आपस में मिलकर के ऐसे विलयन बना लेते हैं कि ये आपस में क्या हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं।
राइट। तो वहां पर क्या होगा, धनात्मक स्थिर क्वांटिकी, यानी कि वहां पर वाष्प दाब में क्या आएगी, कमी, और वो क्या होगा, ऋणात्मक विचलन होगा। अपन एग्जाम्पल में क्या लिख सकते हैं, शर्करा का किण्वन। क्या लिख सकते हैं, शर्करा का किण्वन। जरा ध्यान दो, फटाफट फटाफट नोट्स में लिखते जाओ जो मैं बोल रही हूँ, ताकि बात समझ में आ जाए। फटाफट लिखेंगे। और दूसरा है आपका क्या, ऋणात्मक जो है उसमें अपन क्या, इसमें अपन जो धनात्मक शब्द यूज कर रहे हैं उसके अंदर अपन, अ, क्या लिख सकते हैं, न्यूनतम और धनात्मक होगा, और अधिकतम जो है वो ऋणात्मक होगा। बात समझ में आई? से न्यूनतम स्थिर क्वांटिकी बोल सकते हैं और अधिकतम, जैसे अपन लिख सकते हैं यहाँ पर न्यूनतम, तो अपन यहाँ लिखेंगे ऋणात्मक में लिखेंगे न्यूनतम स्थिर क्वांटिकी, और धनात्मक में लिखेंगे आप अधिकतम, अधिकतम स्थिर क्वांटिटी। तो अधिकतम ऋणात्मक विचलन प्रदर्शित करता है वहीं पर ये, तो यहाँ शर्करा और क्या आ गया, किसका, शर्करा का किण्वन, और यहाँ आ गया अपन लिख सकते हैं, और यहाँ अपन लिख सकते हैं क्या, नाइट्रिक अम्ल प्लस जल, राइट। अधिकतम और न्यूनतम, बात क्लियर हो गई। न्यूनतम जो होता है वो धनात्मक विचलन प्रदर्शित करता है, और वहां पर अपन अच्छा एग्जाम्पल जो है वो ध्यान से लिख लेना एक बार ही वापस। धनात्मक जो विचलन पैदा करते हैं वहां पर अपन लिखते हैं शर्करा का किण्वन, सॉरी शर्करा का किण्वन, और वहीं पर यहाँ पर लिखते हैं अपन क्या, शर्करा, यहाँ पर नाइट्रिक अम्ल और जल का मिश्रण। क्लियर, बात समझ में आ गई। तो ये था आपका आज का टॉपिक जो आपको बिल्कुल क्लियर कर दिया है मैंने। अब सुनो एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आता है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि अपने को पूछते हैं आदर्श विलयन और अनादर्श विलयन कौन से हैं, उदाहरण दो। पहला क्वेश्चन इस तरह से एक नंबर का, कौन सा, आदर्श और अनादर्श विलयन किसे कहते हैं, उदाहरण बताइए। या फिर सेकंड टाइप ऑफ क्वेश्चन क्या होगा, सेकंड टाइप ऑफ क्वेश्चन होगा कि आदर्श विलयन आपके लिख दिए गए हैं, benzene, toluene, ethanol, acetone, acetone, chloroform, ये से बहुत सारे एग्जाम्पल्स लिखते हैं और पूछेंगे कौन सा आदर्श है, कौन सा अनादर्श है, कौन सा धनात्मक विचलन है, कौन सा ऋणात्मक विचलन है। तो इन सबको डिस्क्राइब करके वो आपसे इस तरह के क्वेश्चन दो नंबर का कंफर्म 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 पूछता है। साथ ही स्थिर क्वांथी मिश्रण या विलयन क्या होता है, ये क्वेश्चन भी दो नंबर का आप हाफ ईयरली में ही चेक कर लेना। मैं आपसे प्रॉमिस कर रही हूँ ये क्वेश्चन आते ही हैं बच्चों, आते ही हैं, इसलिए नोट करेंगे, अच्छे से ध्यान रखेंगे ताकि टॉपिक क्लियर हो जाए। ओके डन। तो आज जो टॉपिक आपको पढ़ाया है मैंने बिल्कुल बहुत ही एग्जाम्पल्स के साथ क्लियर किया है ताकि आपको वो चीज़ समझ में आ जाए। साथ ही हम देखते हैं कि अब तक जो आपने पढ़ा है उसके नोट्स भी आप बनाएं, ओके, तभी आपको बात समझ में आएगी। अब जो होमवर्क है वो डिस्क्रिप्शन में जाकर आप ले लेंगे, होमवर्क अटेम्प्ट करेंगे तभी आगे काम होगा बेटा। आपको क्या समझ में नहीं आया है वो लिख देना ताकि आपको हम बातें समझा सकें, टॉपिक्स को क्लियर कर सकें। मेहनत आपको करना है, साथ हम देंगे। वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन, वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन क्या होता है? सबसे पहले वाष्प दाब क्या होता है, उसके बाद उसके आपेक्षिक अवनमन की बात करेंगे। वाष्प दाब तो पता है ना अपने को, किसी भी द्रव के विलयन को जब गर्म किया जाता है तो क्या होता है, उसके कण जो हैं द्रव की सतह पर दाब लगाते हैं, उसे ही वाष्प दाब कहते हैं, राइट। अब वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन को हम किस तरह से समझ सकते हैं, तो आपकी स्क्रीन पर परिभाषा कुछ इस प्रकार है। जब किसी शुद्ध विलायक में अवाष्पशील विलय घोला जाता है, बच्चों ये कह रहा है कि आपके पास एक सॉल्यूशन है बेटे, क्या है बेटा, एक सॉल्यूशन है जिसके अंदर क्या है, शुद्ध विलायक है बच्चों, शुद्ध विलायक, राइट। ये शुद्ध जो विलायक है वो जल है। इस जल के अंदर आपने कुछ न कुछ तो मिलाया है जिसे आप विलय कहते हैं, कहते हैं ना विलय, है ना। तो इसके अंदर आपने कुछ भी मिलाया और वो जो मिलाया है वो क्या है बच्चों, अवाष्पशील है, डन जी। और ये क्या है, वाष्पशील है, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। तो एक पात्र में आपने विलायक और विलय डालकर विलयन तैयार कर लिया, एक है अवाष्पशील, एक है वाष्पशील। जैसे ही किसी भी विलायक में क्या मिलाया जाता है, अवाष्पशील विलय मिलाया जाता है, तो क्या हो जाता है, उस विलयन का, या यूं कह दें, हाँ, उस विलयन का वाष्प दाब क्या हो जाता है, कम हो जाता है, यानी उसे हम वाष्प दाब अवनमन कहते हैं। अभी आपेक्षिक शब्द को छोड़ा हुआ है, जरा गौर कीजिए, वाष्प दाब अवनमन कहते हैं। तो अर्थात विलयन का वाष्प दाब शुद्ध विलायक से क्या हो जाता है राजा, कम हो जाता है, इसे वाष्प दाब अवनमन कहते हैं, जिसे अपन क्या लिख सकते हैं, जिसे हम लिख सकते हैं del P is equal to P naught minus P one. ये क्या है बेटा? शुद्ध विलायक का वाष्प दाब। ये क्या है बेटा? ये है विलय का वाष्प दाब, जो कि क्या है? अवाष्पशील है। ओके डन जी, बिल्कुल बिल्कुल क्लियर हो गई बात। फटाफट देखेंगे जल्दी से। तो ये आपको बात मैंने पूरा समझा दिया है। इसके बाद अपन चलते हैं टॉपिक पर, जिसमें ये कह रहा है कि अगर वाष्प दाब में अवनमन होता है तो राउल्ट उस नियम को क्या कहता है? राउल्ट कहता है कि वाष्प दाब में जो अवनमन है वो विलय के मोल अंशों के समानुपाती होता है। जिस घटक से जो दाब बनेगा उसी के तो समानुपाती होगा। राउल्ट का नियम पहले बात कर चुके हैं। तो उसने कहा जबकि शुद्ध विलायक में अवाष्पशील विलय घोला जाता है तो वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन विलय के मोल अंश के क्या होता है बच्चों, बराबर होता है। जिसे आप किस तरह समझ सकते हैं, अपन उसे अलग परिभाषा से भी समझ सकते हैं जो कि आपकी स्क्रीन पर है। देखेंगे, अवाष्पशील विलय द्वारा शुद्ध विलायक के वाष्प दाब में अवनमन तथा शुद्ध विलायक के वाष्प दाब के अनुपात को वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन कहते हैं। जरा ध्यान देंगे बच्चे, अवाष्पशील विलय द्वारा शुद्ध विलायक के वाष्प दाब में अवनमन, शुद्ध विलायक के वाष्प दाब में शुद्ध विलायक का वाष्प दाब, और ये रहा क्या, अवाष्पशील विलय का वाष्प दाब, दोनों का अंतर तथा शुद्ध विलायक के वाष्प दाब का अनुपात। इसी के नीचे क्या लिख देंगे आप यहाँ पर P naught one minus P one upon P naught one, इसको आप क्या कहते हैं, वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन कहते हैं। बात समझ में आ गई होगी बच्चों। आप इस चीज को जो है वो इसे डेल पी से भी नोट कर सकते हैं और ऊपर लिख सकते हैं, नीचे लिख सकते हैं पी नॉट वन, इसे हम कहते हैं वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन। वाष्प दाब में अवनमन क्या होता है, किसी शुद्ध विलायक में अशुद्ध या अवाष्पशील विलय मिलाया तो उनमें अंतर आ गया, वो वाष्प दाब में कमी अवनमन कहलाया। लेकिन आपेक्षिक कब होता है, जब आपके पास जो शुद्ध अवाष्पशील विलय है शुद्ध विलायक में मिल गया तो वाष्प दाब में अवनमन हुआ, वो उसके अनुपात में क्या रख दो, शुद्ध विलायक का वाष्प दाब, तो अपन क्या कह देते हैं, उसे वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन कह देते हैं। बात समझ में आ गई होगी। तो यहाँ पर लिखा हुआ है ना, ये रहा वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन, जिसे आप del P upon P naught one भी लिख सकते हैं। फटाफट जल्दी से देखेंगे, बात समझ में आ गई है तो क्लियर कर लेते हैं, आगे चलते हैं कि ये कहता है कि माना किसी विलयन में विलायक विलय के मोल अंश एन वन एन टू है और उनके मोल सॉरी मोलों की संख्या एन वन एन टू है तथा मोल अंश एक्स वन व एक्स टू है, तो विलय के मोल क्या होंगे।
उससे पहले हम लोग पूरी चीजों को समझ के इसका गणितीय रूप निकालेंगे। थ्योरी में तो सबको समझ में आ गया, पर प्रैक्टिकली आप उसे गणितीय रूप में कैसे देखेंगे वो मैं बताऊंगी, क्योंकि अगर जिसको वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन समझ में आ गया उसको सारे गुणधर्म क्लियरली समझ में आ जाएंगे। चलें तो चलते हैं अपन, अब देखते हैं सबसे पहले अपन क्या, अपन देखते हैं कि अपन सब जानते हैं कि डेल पी जो है, जो अपने पास है, जो वाष्पशील विलय और शुद्ध विलायक का जो अवनमन था वाष्प दाब में, उसका अंतर है। तो अपन जानते हैं कि डेल पी बराबर क्या होता है बेटा, P naught one minus P one, ठीक है। तो ये किसके समानुपाती हुआ, ये किसके समानुपाती, तो ये कहा गया कि del P P naught one minus P one. तो अपन देखते हैं कि एक विलयन में घटक पी वन समानुपाती एक्स वन, वहीं पर पी टू समानुपाती एक्स टू। यहाँ पर वाष्प दाब जो है वो विलायक पर ही निर्भर करता है, तो अपन यहाँ विलायक को आगे कंसीडर करेंगे और अपन लिखेंगे पी वन बराबर P naught one X one, right. क्योंकि वाष्प दाब तो शुद्ध विलय का ही होता है, विलायक का ही होता है, विलय का तो होता ही नहीं है। तो उसी से अपन किसका निकालेंगे, विलय का निकालेंगे। कैसे, जरा ध्यान देंगे। यहाँ तक बात समझ में आ गई, ये क्लियर हो गया। अब देखो बच्चों, जैसे ये लिखा तो अपन सब जानते हैं क्या, अपन सब जानते हैं कि x1 one plus x two is equal to क्या होता है बच्चों, वन होता है। तो अपन क्या लिख सकते हैं, x1 बराबर क्या लिख सकते हैं, one minus one minus x two लिख सकते हैं, राइट। बात समझ में आ गई। और यहाँ पर x1 की वैल्यू लिख सकते हैं one, P naught P one बराबर P naught one one minus X two. हम इसको इस तरफ लाएंगे, P one is equal to P naught one is equal to one minus X two. यहाँ तक क्लियर। अब देखो बच्चों, ये तो समझ में आ गया कि जो विलायक है उसका वाष्प दाब बहुत मैटर करता है, लेकिन विलायक से विलय का वाष्प दाब ज्ञात कर रहे हैं ना, आपेक्षिक अवनमन गणितीय रूप में कैसे आएगा, तो जरा ध्यान देंगे। अगर मैं इसी वैल्यू को अगर क्या करूं, इसको इस तरफ ले आऊं और इसको इस तरफ, तो माइनस प्लस में और प्लस किस में आ जाएगा, माइनस में। तो क्या आप ऐसे लिख सकते हैं, आप ऐसे लिख सकते हैं x two is equal to, जरा ध्यान देना, one minus P P one upon P naught one. ये जो माइनस है आपका, वन माइनस जो आपने लिखा है वो माइनस जो है वो दोनों के लिए है, राइट। तो अपन इसको सेंटर में वन माइनस यू लिखेंगे। अगर आप इसको ऐसे लिख रहे हैं तो क्या हम इसको ऐसे व्यक्त कर सकते हैं, वन माइनस, अब इसके नीचे वन लगाकर इसका क्या लो, ल से ले लो, तो आपको दिखेगा क्या, अपन देखेंगे पी नोड वन अपॉन क्या, P naught one minus P one upon P naught one. क्या हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, एक्स टू बराबर पी नोड वन, नीचे कॉमन है ना, तो ऊपर यहाँ लिख सकते हैं पी वन बट्टा क्या लिख सकते हैं, पी नोड वन। यहाँ मैं ऊपर लिख के दिखा रही हूँ बच्चों ताकि आपको क्लियरली समझ में आ जाए। क्या लिख रहे हैं जरा ध्यान से देखना। एक्स टू बराबर क्या लिख सकते हैं, P naught one minus P one upon P naught one. बात समझ में आ गई, यानी कि किसी भी विलयन का वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन किस पर निर्भर करता है राजा, हमेशा किस पर, अवाष्पशील विलय के मोल अंश पर। निकाल दिया, बात समझ में आ गई। इसे आप ऐसे भी लिख सकते हैं, डेल पी अपॉन क्या बेटे, पी नॉट वन। अब अपने पास जो एक्स टू आया है, इस एक्स टू की वैल्यू को अपन सब जानते हैं कि ये एक्स टू जो है वो क्या है, मोल अंश है। क्या है बेटा, मोल अंश है, ठीक है। अब मोल अंश से इसकी वैल्यू कैसे निकाली जाएगी उसको मैं आगे अभी डिस्क्राइब करूंगी। फटाफट देखो जल्दी से, अगर आपको समझ में आ गया है तो फटाफट इसको उतारेंगे जल्दी जल्दी मेरे साथ। चलूं आगे, ओके जी। अब आ गया एक्स टू के मोल अंश। एक्स टू के मोल अंश क्या कहते हैं, आपको पता है कि अपन जब एक्स टू की बात कर रहे हैं तो बेटा एक्स टू बराबर होता है, मोल अंश बराबर होता है क्या, N one upon N one plus N two, sorry N two लिखा जाएगा यहाँ, एक्स टू है ना इसलिए एक्स टू यानी कि विलय के मोलों की संख्या बट्टे विलय के मोलों की संख्या और विलायक के मोलों की संख्या। अगर विलयन क्या हो बच्चों, अगर विलयन अधिक या अति तनु हो तो, तो अपन क्या कर सकते हैं, उस स्थिति में अपन N one is more more greater than N two, तो अपन क्या लिख सकते हैं वहां पर, यहाँ पर अपन क्या लिख सकते हैं, x two is equal to क्या, N two upon N one, right. बिल्कुल जी बिल्कुल, फटाफट देखें जल्दी से तक बात समझ में आ गई। तो ये रहा आपका N two N one plus N two. अगर राउल्ट के नियम से क्या होगा, अब अब इस वैल्यू में अपन जानते हैं ये एन टू क्या है, बहुत ही नगण्य है, तो अपन लिख देंगे N two upon N one. Raoult के नियम से क्या जी, राउल्ट के नियम से P naught one minus P one upon P naught one. और ये, ये बात तो सबको क्लियर है। अगर बहुत छोटा हो तो ये डायरेक्टली क्या आ जाएगा, N two upon N one, जो सामने बोर्ड पर लिखा हुआ है। ये तो बहुत इजी है। और एन की जगह अपन क्या लिख सकते हैं, W one upon M one. अब ये क्यों, ये क्यों लिया भाई, ये क्या जरूरत पड़ी आपको लेने की? बच्चों यहाँ तक तो क्लियर हो गई कि अपन ये लिख सकते हैं कि del P upon P naught one is equal to N two upon N one. ठीक है, वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन जो है वो विलय के क्या मोलों की संख्या पर निर्भर करता है। अगर मोल आ गए तो अणुभार भी आएगा, मोलर द्रव्यमान भी आएगा। तो मोलर द्रव्यमान को अगर अपन वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन से कन्वर्ट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, तो उसके लिए अपन मोलर द्रव्यमान के साथ में इसका रिलेशन दिखा रहे हैं कि अपने पास N2 की वैल्यू क्या होगी बच्चों, W2 upon M two. N two क्या है बेटा, N2 है मोलों की संख्या, जिसे अपन क्या लिखते हैं, विलय के, विलय का भार बटा विलायक, या क्या बोल सकते हैं, विलयन का भार। सॉरी, जल्दी से देखो, फटाफट देखो, विलय का ही क्या राजा, अणुभार। क्लियर जी, क्लियर, ओके डन। तो अपन यहाँ पर लिख दिए क्या, N2 के लिए ये है तो N1 के लिए ये आए गए दोनों की बात। तो अब यहाँ पर आप क्या लिख सकते हैं, del P upon P naught one is equal to W two upon M two गुणा क्या, M one upon W two. Clear. अगर आप इसमें किसका मान, विलय का क्या, आप क्या निकालना चाहते हैं, विलय का अणुभार M2 की वैल्यू निकालना चाहते हैं, तो आपको कुछ नहीं करना है, केवल आपको क्या करना है, इसी फॉर्मूले में W2 गुणा M1 गुणा P नॉट वन, इसको ऊपर ले आना और इसको नीचे बट्टा क्या W2 गुणा डेल P। ये आ गया आपका क्या बच्चों, ये आ गया आपका क्या जी।
ये आ गया आपका वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन तथा किसमें संबंध, विलय के अणुभार में संबंध। इंपॉर्टेंट लगाओ, अगर ये अणुभार जो है केजी में है तो ठीक है, अगर ये ग्राम में है तो बच्चों यहाँ किससे गुणा कर देना, हजार से गुणा कर देना। कई बार बच्चे पूछते हैं, है ना, कमेंट में आप पूछते रहते हैं कि मैम हजार कहाँ से आया बेटे, केजी में है यदि भार तो नहीं लगाना है, वहीं ग्राम में है बच्चों तो आप हजार से गुणा करेंगे। ठीक है, ओके डन राइट। चलो जी फटाफट अब बढ़ते हैं आगे। अब अपना अगला टॉपिक पर आते हैं। आपको वाष्प दाब में आपेक्षिक जो अवनमन है वो सबको क्लियर हो गया होगा, तो फटाफट कमेंट में लिखो यस मैम, जल्दी से जल्दी मेरे प्यारे बच्चों। और अपन अगला टॉपिक शुरू करते हैं कि क्वथनांक किसे कहते हैं। अब बच्चों क्वथनांक क्या होता है, जनरली पता है अपन क्वथनांक की परिभाषा एट्थ नाइन्थ टेंथ में पढ़ते हैं, तो अपने को वहां क्या बताया जाता है, ये सही भी है परिभाषा बताया जाता है जो कि किसी भी निश्चित ताप पर जब कोई द्रव उबलना शुरू करता है तो उसे हम क्या कहते हैं, उस द्रव का क्वथनांक कहते हैं। लेकिन यहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं, हम यहाँ पर वाष्प दाब से रिलेटेड बात कर रहे हैं, अणुसंख्यक गुणधर्म में क्वथनांक पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर परिभाषा थोड़ी सी अलग करेंगे, क्या कि वह निश्चित ताप, वह निश्चित ताप, चलो परिभाषा को बोलने के साथ साथ मैं डायग्राम से समझा देती हूँ। आपके पास एक सॉल्यूशन है, ठीक है, द्रव्य विलयन है जिसमें अवाष्पशील विलय मिला हुआ है, है ना, ये एक विलयन है। इस विलयन को अपन जब हीट करते हैं तो अपन देखते हैं कि जब किसी अवाष्पशील विलय विलयन में को क्या किया जाता है, गर्म किया जाता है एक निश्चित ताप पर। किस पर राजा? निश्चित ताप पर। जब किसी भी विलयन को निश्चित ताप पर गर्म किया जाता है तो वह उस ताप पर उसका वाष्प वाष्प दाब किसके बराबर हो, वायुमंडलीय दाब के बराबर हो, वायुमंडलीय दाब के बराबर हो, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, उस विलयन का क्या कह देते हैं राजा, क्वथनांक कह देते हैं। बात समझ में आई? जब किसी द्रव्य विलयन, जब किसी द्रव्य विलयन को निश्चित ताप पर गर्म किया जाता है तो उस समय उसका वाष्प दाब क्या होता है, यूं एरो का निशान लगाओ, उस समय उसका क्या किया जाता है, उसका वाष्प दाब जो होता है वो क्या कहलाता है, वायुमंडलीय दाब के बराबर होता है। तो उसे हम क्या कह देते हैं, उसे हम कह देते हैं क्या जी क्या, उसे हम कह देते हैं क्या, उसे हम कह देते हैं उसे हम क्या कह देते हैं बच्चों? उसे हम कह देते हैं क्या? जल्दी से बताओ फटाफट फटाफट। वायुमंडलीय दाब को क्या कह देते हैं? क्वथनांक कह देते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी तो फटाफट इसे नोट्स में उतारेंगे। जल्दी से बढ़ते हैं आगे ताकि बात क्लियर हो जाए। Okay done. चलिए जी, परिभाषा को एक बार देख लेते हैं, क्या हमने जो समझा वही है? बिल्कुल है। वह ताप जिस पर किसी द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है उसको द्रव का क्वथनांक कहते हैं। वायुमंडलीय दाब कितना होता है बच्चों? 1.013 ATM atmospheric pressure. कितने ताप पर? 373.15 केल्विन पर होता है। चलें आगे, बात क्लियर हो गई होगी, जल्दी से समझ में आ गया है तो फटाफट कमेंट में लिख दें जी यस मैम। ओके मेरे प्यारे बच्चों, छोटे छोटे बड़े प्यारे हो आप, इसमें कोई दो राय नहीं, बस अच्छे से इतना ही अच्छे से पढ़ते रहो, आप बहुत अच्छे हैं बच्चों। चलें चलते हैं आगे, जरा देखते हैं आगे अपना टॉपिक क्या है। विलयन का क्वथनांक शुद्ध विलायक से अधिक होता है, क्यों? शायद मेरे इतना पढ़ाने के बाद आपको ये बात तो क्लियर हो ही गई है कि वाष्प दाब में कमी कब आ रही है। शुद्ध विलायक का वाष्प दाब अधिक ही होगा, अगर उसमें अवाष्पशील विलय मिला दिया तो ही उसके वाष्प दाब में क्या आएगी बच्चों, कमी आती है, राइट। इसमें कोई दो राय नहीं है। तो फटाफट अपन देखते हैं अपना थ्योरी क्या कहती है, क्योंकि थ्योरी के साथ तो चलना पड़ेगा ना भाई, बिना थ्योरी के क्या है। तो किसी शुद्ध विलायक में अवाष्पशील विलय घोला जाए तो उसके वाष्प दाब में कम कमी आ जाती है, शुद्ध विलायक से कम हो जाता है विलयन का वाष्प दाब, और वायुमंडलीय दाब के बराबर रखने के लिए विलयन को और अधिक गर्म करना पड़ता है। अगर आपने अवाष्पशील विलय मिला दिया और उसके बाद में आपने वाष्प दाब मापा तो वो कम आएगा भाई, पहले जितना नहीं आ सकता, क्योंकि अवाष्पशील है वो उसको वाष्पित होने की दर को धीरे धीरे क्या कर रहा है, कम कर रहा है, तो उसको बढ़ाने के लिए ताप को बढ़ाना पड़ेगा ना। तो यही ये कह रहे हैं। तो इन्होंने कहा कि विलयन का क्वथनांक हमेशा शुद्ध विलायक से क्या होता है, शुद्ध विलायक का अधिक होता है, विलयन का हमेशा कम होता है। अगर आपको शुद्ध विलायक के बराबर विलयन का क्वथनांक करना है तो उसके क्वथनांक को क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा, राइट। तो जिसमें आप इसको यूं लिखेंगे del T is equal to T B minus T naught B, right. जो ताप है वो क्या हो जाएगा, जो अपना विलयन का ताप है वो ज्यादा होगा फिर, और ये क्या होगा, कम, तो इसको बढ़ाना पड़ेगा ना, इसलिए। ओके, चलें आगे, फटाफट देखिए, जल्दी से देखेंगे, आपको बात समझ में आ गई होगी, जल्दी करें। अब अपन अपने टॉपिक पर आ जाते हैं। अपन पढ़ने वाले क्या हैं, क्वथनांक का उन्नयन। क्वथनांक समझ में आया? क्वथनांक जो ताप में वृद्धि होती है उसे ही अपन क्वथनांक उन्नयन कहते हैं। क्लियर? जितना ज्यादा ताप बढ़ेगा वो क्वथनांक में वृद्धि होगी, तभी जाके वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल चलेगा। क्लियर? चलें आगे, जल्दी से देखते हैं परिभाषा क्या कहती है। जब किसी शुद्ध विलायक में कोई अवाष्पशील पदार्थ मिलाया जाता है तो अवाष्पशील पदार्थ के कण द्रव की सतह पर आ जाते हैं और वाष्प दाब का मान कम हो जाता है। इसीलिए द्रव के वाष्प दाब को वायुमंडलीय दाब के बराबर करने के लिए अधिक दाब, अधिक ताप देना पड़ता है। बात समझ में आ गई होगी। क्वथनांक का मान बढ़ जाता है और क्वथनांक में उन्नयन हो जाता है, इसे क्वथनांक का उन्नयन कहते हैं, क्वथनांक उन्नयन कहा जाता है। क्लियर? अब अपन इस चीज को एक किससे, रिएक्शन से भी समझ सकते हैं, एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं। तो आपके सामने एक उदाहरण दिया गया है, वो उदाहरण कह रहा है कि आपके पास, बच्चों ध्यान देना, मैं एक दो पात्र बना रही हूँ, ठीक है, इसको समझाना जरूरी है एक्चुअली। तो अपन देखें कि ये तो है बेटा केवल क्या, विलायक, जिसमें केवल क्या है राजा, जल, ओके जी। वहीं पर ये है विलयन, जिसमें जल है प्लस ग्लूकोज है, ठीक। अब इसको अपन ने जब हीट किया, इसको अपन ने जब गर्म किया, तो इसका जो वाष्प दाब था वो किसके बराबर आया, 1.013 के बराबर आया। जबकि इसका सिमिलरली उसी ताप पर, मान लो कि इसने क्या बोला है कि 100 डिग्री सेल्सियस पर, इसको 100 डिग्री सेल्सियस पर हीट किया तो इसका वायुमंडलीय दाब, और इसको भी अपन ने क्या किया बच्चों, 100 डिग्री सेल्सियस पर ही गर्म किया, तो अब इसका जो ताप है वो किसके इक्वल नहीं आता है, इसका जो दाब है, सॉरी जो वाष्प दाब है वो किसके बराबर नहीं आता, मैं यूं लिख दूं नॉट इक्वल टू 1.013।
ATM, ATM। Okay जी, ओके, बिल्कुल जी बिल्कुल, बात समझ में आ गई होगी। अब क्वेश्चन समझ में आ गया। तो ये क्या है कि बराबर क्यों नहीं हुआ? नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पर क्या है, ग्लूकोज जो डाला गया है वो क्या है बच्चों, वो है अवाष्पशील विलय। ओके मेरे बच्चों, ये एक अवाष्पशील विलय है जिसकी वजह से इसके जो कण थे, जो वाष्पशील कण थे, उन कणों को इस ग्लूकोज ने, ये ग्लूकोज के कण बड़े बड़े, ठीक है, इन्होंने इसको क्या कर दिया, नीचे बैठा दिया कि चुपचाप बैठ जाओ, ज्यादा नहीं उड़ो। बड़े लोग होते हैं ना, वो कह देते हैं, तो बैठ गए ना, ये नीचे बैठ गए। तो अब वाष्प दाब में क्या आ गई, अब वाष्प दाब में क्या आ गई भाई, कमी आ गई। किसमें, दाब में। क्लियर, बात समझ में आई? तो अब जब ये कमी हो गई तो अपने को इसके बराबर लाना है, दोनों का बराबर होना चाहिए वाष्प दाब। तो क्या करना पड़ेगा, तो हमें ताप में वृद्धि करनी पड़ेगी, और वही ताप में वृद्धि क्या कहलाती है, क्वथनांक उन्नयन कहलाती है। क्या कहलाती है, क्वथनांक उन्नयन। बात समझ में आई? तो इस क्वथनांक उन्नयन को भी एक ग्राफ से समझाया और उसके बाद में उसका गणितीय रूप दिया, जिसे हम लोग यहीं पर डिस्कस करेंगे। अगर ये आपको क्वेश्चन समझ में आ गया है तो फटाफट कमेंट में जल्दी से लिखो कि यस मैम। ओके, तो जल्दी से शुरू करते हैं अपन अपना अगला, इसके अंदर जो अपने को पढ़ना है वो टॉपिक शुरू करते हैं। वो क्या है, वो इसने जो लिखा है थ्योरी में आंसर, वो फटाफट रीड कर देते हैं क्योंकि मैंने आपको ये समझा दिया है। ग्लूकोज मिला दिया जाता है तो इसका वाष्प दाब का मान कम हो जाता है, अर्थात 100 डिग्री पर वाष्प दाब का मान इतना है और वायुमंडलीय इससे क्या रह जाता है, कम। वायुमंडलीय दाब के बराबर इतना करने के लिए विलयन को और अधिक ताप दिया जाता है, अर्थात इसका क्वथनांक का मान क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, जिस पर द्रव उबलना शुरू होता है उसे क्वथनांक उन्नयन कहते हैं। क्लियर? ये बात थ्योरी से ज्यादा मुझे लगता है कि जो मैंने डायग्राम बनाया था वो ज्यादा अच्छे से एक्सप्लेन कर रहा है। थ्योरी तो एग्जाम में लिखनी होती है ना बेटा, इसलिए आपको मैं पूरा प्रॉपर नोट्स की तरह बता रही हूँ। बाकी आपको यदि इस चीज को याद रखना है तो वो बेस्ट तरीका है, बेस्ट मेथड है ये नीट के बच्चों के लिए भी और 12वीं बोर्ड के बच्चों के लिए भी। तो अच्छे से इसको पढ़ना ताकि क्लियर हो जाए। जितनी डेडिकेशन से मैं पढ़ा रही हूँ उतना ही डेडिकेशन आप लगा दे बच्चों, तो अपन मिलकर जंग जीत लेंगे। ओके, चलते हैं आगे, फटाफट देखो आपकी स्क्रीन पर एक ग्राफ दिया गया है, दिया है ना, ये ग्राफ क्या कह रहा है, जरा ध्यान देंगे। ये ग्राफ ये कह रहा है कि शुद्ध विलायक क्या है आपका, शुद्ध विलायक। चलो जी मैं सही से लिख देती हूँ ताकि बात क्लियर हो जाए, आपको भी अच्छे से धीरे धीरे समझना ताकि क्लियर रहे बात। ये क्या है आपका, शुद्ध विलायक। ओके बच्चों जी, बिल्कुल शुद्ध विलायक। और ये क्या है आपका, विलयन। बच्चों अब ध्यान देना, टी बी जो है वो बी यानी बॉइलिंग पॉइंट, टी यानी ताप। शुद्ध विलायक जो है उसका बॉइलिंग पॉइंट नोड से और जो विलयन है उसका नोड के बिना रिप्रेजेंट करते हैं। नोड का मतलब शुद्धता है, ठीक, समझ आए। अब हमने देखा, हमें इतना तो पता है कि शुद्ध विलायक का वाष्प दाब ज्यादा और विलयन का कम है, तभी तो एक लाइन को ऊपर से ऑरेंज कलर और ब्लू से जो है वो नीचे है, ठीक। हमने जब इसका टेम्परेचर नोट किया और ग्राफ खींचा तो यहाँ पर क्या आ गई थी, इसका वाष्प दाब वायुमंडलीय वाष्प दाब के बराबर था, किसका, शुद्ध विलायक का। क्लियर। अब चलते हैं आगे। वाष्प दाब कम है तो नीचे से लाइन शुरू करनी पड़ेगी, ये तो आपको पता है, अपन ग्राफ बना रहे हैं। अपन ने देखा कि अपन इसको भी इस ताप तक ले आए, जिस ताप पर कौन था, जिस ताप पर शुद्ध विलायक था, लेके आ गए। पर उस समय इसका दाब क्या है, किसके बराबर नहीं है, वन एटीएम या या कहूं one point zero one three बार के बराबर नहीं है। क्लियर, बात समझ में आ गई। अब ये चीज अगर आपको देखनी है तो अपन ने देखा कि यहाँ पर जो एटमॉस्फेरिक दाब है वो क्या है, वो कम है, तो वो बराबर लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, अब हमें इसको बढ़ाना पड़ेगा। हम धीरे-धीरे बढ़ा रहे हैं तो टेम्परेचर यहाँ पर बढ़ रहा है, और टेम्परेचर यहाँ पर आकर के जब इतना बढ़ाया तो तब जाके वो क्या हुआ, इस एटमॉस्फेयर के बराबर हुआ, यानी वायुमंडलीय दाब के बराबर हुआ। 1.013 वायुमंडलीय दाब है ना, उसके बराबर वो हुआ। तो ताप में क्या करनी पड़ी, वृद्धि करनी पड़ी, यस और नो। तो आपके पास ये क्या आ गया, अंतर del T B is equal to किसके बराबर, टीबी माइनस T dot B. Clear, समझ में आ गई बात? यहाँ तक कोई किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर ये ग्राफ समझ में आ गया, boiling point of solvent, boiling point of solution. चले ओके जी, ओके, फटाफट इस थ्योरी को अगर ये समझ में आ गया तो ये ग्राफ का जो मीनिंग है वो भी समझ में आ गया कि विलयन का वाष्प दाब ताप के मध्य ग्राफ खींचा गया है, जिसमें अपन ने देखा गया है कि ताप पर विलायक का वाष्प दाब का मान वायुमंडलीय दाब अर्थात एक एटीएम के बराबर होता है। जब शुद्ध विलायक में अवाष्पशील पदार्थ मिलाकर विलयन बनाया जाता है तो इस विलयन के लिए टीबी ताप पर विलयन का वाष्प दाब का मान वायुमंडलीय दाब यानी 1 एटीएम या यूं कहें 1.013 बार। इसके आगे आप एटीएम का मतलब होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ओके, चले बात क्लियर हो गई होगी तो चलते हैं आगे। अब अपन इसको गणितीय रूप में भी व्यक्त करके देखेंगे जो किस तरह से निकाला गया है। तो वो यहाँ पर आपके सामने स्क्रीन पर दिखाया गया है कि कोई भी क्वथनांक का उन्नयन है वो किस पर निर्भर करता है बच्चों, वो निर्भर करता है विलयन का क्वथनांक माइनस शुद्ध विलायक का क्वथनांक, विलयन और ये शुद्ध विलायक। डन। ये तो है आपका विलयन और ये है आपका शुद्ध विलायक, दोनों का अंतर है। क्वथनांक का उन्नयन एक अणुसंख्यक गुण है। क्वथनांक में उन्नयन विलयन में उपस्थित विलेय की मोलल सांद्रता अर्थात मोललता के समानुपाती होता है। पर कैसे कैसे होता है तो इसका डेरिवेशन है वो मैं आपके सामने अभी करके दिखाऊंगी ताकि आपको क्लियर हो जाएगा। राइट, चलते हैं आगे। चलिए जी शुरू करते हैं। बच्चों अपन ने क्या क्या देखा है? अपन सब जानते हैं कि वाष्प दाब में जो आपेक्षिक अवनमन होता है, वाष्प दाब में जो अंतर होता है वो किसके इक्वल चलता है? मोल अंश। किसके मोल अंश? विलय के मोल अंश के। और हम जानते हैं कि डेल पी जो है वो क्या होगा, आप वाष्प दाब जो अवनमन है वो किसके समानुपाती है? ताप के भी समानुपाती है। ताप मतलब क्वथनांक में भी उन्नयन जो हो रहा है, परिवर्तन जो हो रहा है उसके भी समानुपाती है। क्लियर? तो अब अपन जानते हैं कि समीकरण एक और दो से क्या है, डेल टी बी समानुपाती एक्स टू। ये बात कितने बच्चों को क्लियर हो गई, जल्दी से कमेंट में बताएंगे। समीकरण यानी डेल पी के बराबर ये है तो ये भी तो एक दूसरे के क्या हो गए बेटे, समानुपाती। क्लियर? चलते हैं आगे। डेल टी बी बराबर के डॉट एक्स टू, ठीक है। एक्स टू क्या है? एक्स टू हम जानते हैं मोलों की, किसके? विलय के मोल, विलय मोलों की संख्या।
संख्या ना लिखें तो मोल अंश लिखें, ज्यादा बेटर होगा, राइट। तो अपन विलेय के मोल अंश बटा, चलो क्या लिख सकते हैं, x2 क्या है, अपन शॉर्ट में लिख देते हैं, थ्योरी में बता ही चुकी हूँ पीछे, तो अपन फटाफट लिख देते हैं क्या, N two upon N one plus N two, विलय के मोल अंश बटा विलय के मोल अंश प्लस विलायक के मोल अंश। क्लियर, अब तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है जी। तो अब अपन इसकी जगह क्या लिख सकते हैं, डेल पी टी बी बराबर N one upon N one plus N two. राजा मैंने पीछे बताया हुआ है कि यदि विलयन अति तनु है, कौन है बेटा, अति तनु विलयन है, तो अपन क्या लिख देंगे यहाँ पर, अपन N one is more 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 greater than N two, तो हम यहाँ लिख देंगे T B del T B बराबर, यहाँ के तो चल रहा है, के नहीं हटा जाना, ये हमें भूख नहीं लगी है भाई कि खा जाए हम इनको, एन सॉरी एन टू लिखना बेटा, N two upon N one. Clear, यहां तक सबको क्लियर हो गया। तो आगे बढ़ते हैं, अब अपन लिखेंगे डेल टी बी बराबर, अपने पास जो एन और एन वन एन टू जो है उसकी वैल्यू आप कैसे ज्ञात कर सकते हैं बच्चों, हम सब जानते हैं कि वो क्या है, W two upon M two dot क्या है, W one M one, right. बात समझ में आई? ये बात समझ में आनी ही चाहिए, अगर नहीं आई है तो चलो मैं खोल कर दिखा देती हूँ फटाफट। अपन लिखते हैं ना एन टू और एन वन बच्चों, तो अपन यहाँ क्या लिखते हैं, जरा ध्यान देना। अपन लिखते हैं विलय का भार बट्टा विलय का अणुभार गुणा नीचे क्या है, विलायक या विलयन का क्या भार, वन लिखेंगे ना, तो यहाँ पर अपने पास जो वन और यहाँ नीचे क्या लिखा जाएगा, एम वन, तो इसको ऊपर लिखना पड़ेगा ना, नीचे है तो, तो इसलिए अपन ने इसको इस तरह से व्यक्त कर दिया। क्लियर? तो अब चलते हैं आगे, फटाफट आपको बात पता चल गई होगी। अब अपन चलते हैं अपने टॉपिक पर, जल्दी से जल्दी फटाफट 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 कमेंट करते जाओ, जल्दी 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 जल्दी। ओके जी, तो अब अपन यहाँ क्या लिख सकते हैं बच्चों, K dot W two M two dot गुणा M one upon W one. बच्चों ये जो है ये क्या है, जरा ध्यान देना। विलय का भार विलय का भार बटा विलय का अणुभार गुणा विलायक का भार। सही है राजा, बात समझ में आई? इसे हम क्या मोललता नहीं कहते हैं? मैंने पढ़ाया था, स्मॉल एम कहते हैं ना मोललता। तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, del T B is equal to K dot क्या small M dot capital M, या फिर आप इसको चलो साथ में लिख देते हैं, फिर बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे। के डॉट एम वन और इसको लिख देते हैं स्मॉल एम, ये मोललता हो गई। ये क्या है, विलायक का अणुभार। तो यहाँ पर आप इन दोनों को मिलाकर के क्या लिख सकते हैं, एक नया स्थिरांक के बी डॉट एम लिख सकते हैं, डेल टी बी। बात समझ में आ गई होगी, क्लियर बच्चों? तो ये जैसे ही कंप्लीट हुआ तो यहाँ पर अपन ने देखा कि जो क्वथनांक में परिवर्तन होता है वो क्या होता है बच्चों। इस स्थिरांक को यदि मैं हटा दूं तो टीबी समानुपाती एम मोललता के समानुपाती होता है। क्लियर हो गई बात, बात समझ में आ गई होगी। फटाफट देखें, जल्दी से समझ जाएंगे, क्लियर करेंगे और इसको उतार लेंगे। ओके जी, चलते हैं आगे। तो इसने कहा कि डेल टीबी समानुपाती एम, इसे के बी एम, एम विलयन की मोललता, और ये उन्नयन स्थिरांक के बी क्या है, मोलल उन्नयन स्थिरांक। कई बार क्वेश्चन आता है के बी का नाम क्या है, मोलल, मोलल मतलब मोललता के लिए लिया गया था। उन्नयन तो क्वथनांक उन्नयन है, स्थिरांक तो है ही चूंकि बदल सकता है लेकिन इसकी वैल्यू फिक्स नहीं होती, एक समय निश्चित अंतराल से ये बदलता है। क्लियर, चलें आगे। अब एक बात और जरा गौर फरमाएंगे कि अपने पास क्या था, del TB is equal to K B right dot. अब अपने पास के बी यदि आप लिखते हैं तो ठीक है, अगर आप के बी नहीं लिख रहे हैं तो आपके पास बच्चों क्या है, आपके पास है के डॉट और क्या है अपने पास है W two upon M two गुणा M one upon W one. इससे क्या आप एम टू निकाल सकते हैं? बिल्कुल। अगर हम यूं कर दें इसको ऊपर एम टू बराबर के डॉट डब्ल्यू टू गुणा एम वन बटा डेल टी बी गुणा डब्ल्यू वन। तो क्या किसी भी विलय के अणुभार और क्वथनांक उन्नयन में संबंध आ गया है? यस, बिल्कुल आ गया है। तो ये फॉर्मूला अपन क्वथनांक उन्नयन में परिवर्तन के लिए भी यूज करेंगे, क्योंकि यहाँ से न्यूमेरिकल, ये क्वेश्चन जो है न्यूमेरिकल जो है वो इसी फॉर्मूले से आना है। तो बात समझ में आ गई होगी। फटाफट जल्दी से लिखेंगे, जल्दी से जल्दी फटाफट लिखेंगे। ओके जी, ओके, चलते हैं आगे। अब आता है अपना नया टॉपिक, अगला क्या है? हिमांक अवनमन। ये क्या होता है? क्वथनांक उन्नयन। बेसिकली बात इतनी है कि वाष्प दाब जो है वो वायुमंडलीय दाब के बराबर होना चाहिए। अगर वहां तक है तो तो ठीक है, अगर नहीं है तो उसको वहां तक लाना है। अगर आपको ताप बढ़ाना पड़ रहा है तो ठीक है बढ़ाओ, अगर घटाना पड़ रहा है तो भी घटाओ, पर लेकर आओ वाष्प दाब कहां तक? वायुमंडलीय वाष्प दाब पर। It is okay now? बिल्कुल। तो चलते हैं परिभाषा की ओर। हिमांक अवनमन क्या है, इसको एक एग्जाम्पल से समझाते हैं। बेटा आप एक कटोरी लेना, उसमें पानी, दो कटोरी लेना, सॉरी, पानी डालना, एक में नमक डिसॉल्व करना और एक में सिंपल, दोनों को रखना। पूरी रात भर नहीं रखना है, पाँच चार घंटे रखना। आप पाँच चार घंटे के बाद फ्रीजर में से उसको निकालना, आप देखेंगे कि नमक का जो पानी है वो जल्दी फ्रिज हो जाता है, जबकि नॉर्मल पानी इतना जल्दी जमता नहीं है, राइट। यानी वो कम ताप पर ही क्या हो गया, फ्रिज हो गया। हिमांक क्या है, फ्रीजिंग पॉइंट है। हिमांक बिंदु क्या होता है, जमने वाला बिंदु। यानी कोई भी अगर आप बात करें कि नमक आपने डाल दिया तो नमक क्या है, नमक एक अवाष्पशील पदार्थ है। क्या है बच्चों, एक अवाष्पशील पदार्थ। यदि आप नमक के पानी को हीट करते हैं तो नमक में पानी में पानी तो वाष्पित होगा पर नमक नहीं। इसलिए नमक को डालने के बाद फ्रीजिंग पॉइंट जो है वो पहले ही प्राप्त हो जाता है, जितना शुद्ध विलायक का प्राप्त होने से पहले ही, राइट। बात समझ में आ गई होगी। नमक पानी और सिंपल पानी को फ्रिज में जमा कर आप प्रैक्टिकली कर सकते हैं। मेरा किया हुआ है इसीलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, राइट। तो चलिए जल्दी से अपन पढ़ लेते हैं कि अवाष्पशील विलय पदार्थ मिलाने पर प्राप्त विलयन का वाष्प दाब शुरू के वाष्प दाब से कम होता है, जिसके कारण हिमांक ताप में कमी आ जाती है।
वाष्प दाब तो कम होगा ही ना भाई, वाष्प दाब तो कम होगा ही, ताप कम ही होगा, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर आपने अवाष्पशील पदार्थ मिला दिया तो वो क्या होगा, उसके वाष्प दाब में तो कमी आ गई, कण जो है वो जो अवाष्पशील कण है वो वाष्पशील कणों को लेकर बैठ रहे हैं कि बैठ जाओ चुपचाप, ज्यादा नाचो मत, है ना। तो अपने को भी वो चीज पता है, तो अपन भूले थोड़ी हैं, हमें भी पता है भाई। तो अब यदि वाष्प दाब अवनमन के कारण विलयन का हिमांक शुद्ध विलायक के हिमांक से कम हो जाता है, शुद्ध विलायक से हिमांक कम हुआ ना, वाष्प दाब कम था, पर हिमांक फ्रीजिंग पॉइंट, मैं यहाँ पर फ्रीजिंग पॉइंट की बात कर रही हूँ, क्वथनांक में मैं वहां ताप की बात कर रही थी, ताप यहाँ भी है लेकिन यहाँ पर हिमांक है, जमने के लिए बता रहा है, वो उबलने के लिए बता रहा था। ओके, लास्ट में मैं तीनों का साथ साथ में बताऊंगी, तो लास्ट तक बने रहना। हिमांक से कम हो जाता है, इस प्रकार विलायक और विलयन के हिमांक का अंतर हिमांक का क्या कहलाता है बच्चों, अवनमन कहलाता है, यानी फ्रीजिंग पॉइंट कम ताप पर ही आ जाता है, जमना वो पहले ही शुरू कर देता है। राइट, बात समझ में आ गई होगी। तो फटाफट देखते हैं, आपके स्क्रीन पर एक डायग्राम दिखाई दे रहा है। बच्चों, अपने पास वाष्प दाब है किसी का और यहाँ पर ताप है, ठीक है। अब हमने दोनों को विलय और विलायक दोनों को क्या किया बच्चों, एक निश्चित ताप पर साथ में लिया, ठीक है। ये तो है शुद्ध विलायक और ये है आपका विलयन, ठीक है। आप जानते हैं कि शुद्ध विलायक का वाष्प दाब ज्यादा है और विलयन का वाष्प दाब कम, तो हमने एक को ऊपर और एक को नीचे ले लिया। It's a clear thing. Okay, now आगे बढ़ते हैं। तो अब अपन ने इन दोनों को क्या किया, जमाना शुरू किया, फ्रीज करना शुरू किया। तो अपन देखते हैं कि अपना जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो यहां पर आता है, ठीक है, यहीं पर ये जमना शुरू हो गए। जबकि यहां पर कौन जमना शुरू हुआ आपका, ये तो यहां पर जम गया कम ताप पर ही, यूं लिख देती हूं एक दो तीन चार पांच। तो अब देखो कि अपने पास जो दोनों सॉल्यूशन थे, तो अपन ने जब इनको जमाना शुरू किया तो धीरे धीरे जमना शुरू हुए। तो यहाँ पर क्या हुआ और यहाँ पर क्या हुआ कि आपका जो विलायक था और जो विलयन था, विलयन यहाँ आके कम ताप पर फ्रिज हुआ जबकि ये इस ताप पर ही फ्रिज हो गया। यानी जब पांच था तब तो हुआ विलायक जम, जमा, जब क्या हो चार तो क्या हुआ शुद्ध, सॉरी विलयन जो है आपका अशुद्ध वो जमना शुरू हुआ। बात समझ में आ गई? यानी कि फ्रीजिंग पॉइंट जो है वो इसका क्या है, कम है, और इसका क्या है, ज्यादा है। हिमांक का मान शुद्ध विलायक का क्या है, ज्यादा, और शुद्ध विलायक का क्या है, ज्यादा, और इसका क्या है, कम। बात समझ में आ गई? आपको डायग्राम क्लियर हो गया? वेरी गुड। यानी कि जब अपन किसी भी शुद्ध विलायक की बात करते हैं, शुद्ध विलायक की बात करते हैं, तो हम देखते हैं कि अपने पास जो भी क्या है शुद्ध विलायक है उसका फ्रीजिंग पॉइंट आएगा ज्यादा, यानी हिमांक बिंदु, और यहाँ पर जो अशुद्ध विलय विलयन है उसका जो फ्रीजिंग पॉइंट आएगा वो क्या होगा, कम। इसीलिए हम इन्हें कहते हैं हिमांक अवनमन। क्लियर हो गई बात? सबको समझ में आ गई होगी। क्लियर? तो फटाफट चलते हैं आगे। अब देखो भाई, अगर आपके पास हिमांक अवनमन है तो इसको हम गणितीय रूप में कैसे व्यक्त करेंगे? आप फटाफट करके दिखाएं, क्योंकि मैंने अभी बताया था आपेक्षिक अवनमन क्वथनांक के समानुपाती, तो इसके भी क्या रहेगा, समानुपाती। क्लियर? लेकिन शुद्ध विलायक का ताप यहाँ ज्यादा होगा और अशुद्ध का कम। वहां पर शुद्ध का क्या था, कम ताप, और वहां पर क्या था, अशुद्ध का अधिक ताप था। क्लियर हो रही है बातें, समझ आ रही है? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ही इजी है। तो आणविक प्रयोग से भी अपन इसको सिद्ध कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपन क्या शुरू करेंगे, तो अपन सब जानते हैं बच्चों कि अपने पास क्या है, जरा ध्यान देना। अपन सब जानते हैं कि वाष्प दाब में जो अवनमन है वो x2 के समानुपाती है, और ये वाष्प दाब में जो अवनमन है वो हिमांक अवनमन के भी क्या है भाई, समानुपाती है। It's a normal thing. अगर मैं इसको राउल्ट के नियम से देखूंगी तो यहाँ पर अपन देखते हैं कि डेल टी एफ समानुपाती x2। Clear? Raoult के नियम से सिद्ध हो गया। तो हम सब जानते हैं कि ये जो x2 है ये क्या है, आपके n2 और n1 n2 के बराबर है। क्लियर? तो हम यहाँ पर डेल टी एफ बराबर के dot N two upon N one plus N two लिख सकते हैं। क्लियर जी क्लियर? ये बात तो दिक्कत नहीं है क्योंकि पीछे भी पढ़ के आए हो। अब अपन इसको यदि N1 N2 की बात करें तो अपन सब जानते हैं क्या, N1 is more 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 greater than N2, तो यहाँ पर केवल क्या होगा, N1 लिखा जाएगा। तो हम यहाँ लिख देते हैं del T F freezing point is equal to K dot, यहाँ लिखेंगे N2 upon N1 और यहाँ पर K dot N2 की जगह क्या लिख सकते हैं, W2 upon M2 गुणा यहाँ लिखेंगे आप M1 upon W1। Clear? अब यहाँ पर बच्चों वही अपने पास यदि अपन इन चीजों को ले लें तो अपन देखेंगे K dot M one dot small M, यानी फ्रीजिंग पॉइंट जो आपका है वो भी मोललता के क्या होता है, समानुपाती होता है। और इस सूत्र से हम लोग क्या ज्ञात कर सकते हैं, M2 ज्ञात कर सकते हैं। और M2 क्या है आपका, यहाँ पर आप क्या लिख सकते हैं, K dot क्या क्या लिख सकते हैं, W2 गुणा M1 upon del T F गुणा क्या W1। तो फ्रीजिंग पॉइंट भी अणुभार से संबंधित होता है। क्लियर जी? बिल्कुल जी बिल्कुल, बात समझ में आ गई होगी। तो फटाफट इसको भी आप देखेंगे, नोट करेंगे और अब चलते हैं हम आगे। फटाफट बताओ किस किस को समझ में आ गया, सबको? तो यस मैम लिख दें, बिल्कुल ठीक है, बात क्लियर हो गई होगी। अब आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर, इसका नाम क्या है, रुकते हैं। क्या क्यों रुकना है भाई, हम लोग ने क्या क्या पढ़ा है। सबसे पहले आपेक्षिक अवनमन पढ़ा, राइट। आपेक्षिक किसमें, वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन, जिसका फॉर्मूला क्या था अपने को पता है, del P upon P naught one, ठीक है, जिसे अपन ने किससे डिनोट किया था, जिसमें अपन ने अणुभार से भी डिनोट किया था। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। फॉर्मूला याद है, मैं लिख देती हूँ फटाफट, आप देखेंगे। अच्छा, वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन, क्वथनांक उन्नयन और हिमांक अवनमन। ठीक, फटाफट देखो, del P upon P naught one is equal to W two M two dot क्या, M one upon W one, अगर ये ग्राम में है तो यहाँ गुणा हजार। ठीक है, second thing del T B is equal to similarly W two upon M two गुणा W one into M one into hundred, ये ग्राम में है तो वहीं पर इसका similarly del T B T F is equal to W two upon M two गुणा M one upon W one into thousand. बात समझ में आ गई? देखो जी बच्चों, तीनों में क्या सिमिलरिटीज है, तीनों में क्या सिमिलरिटीज है बच्चों, तीनों के अंदर सिमिलर फॉर्मूला है, बस चेंज है तो यहाँ पर। ठीक है, और इन सब का संबंध यदि अणुभार के साथ देखूं तो कैसा संबंध है, व्युत्क्रमानुपाती संबंध है। तीनों फॉर्मूले फटाफट जल्दी से लिखेंगे, फटाफट लिखेंगे ताकि आपको बात क्लियर हो जाए। ओके डन, चलते हैं आगे अपने टॉपिक पर। अपना टॉपिक अगला है भाई परासरण। क्या? परासरण दाब। अब ये क्या होता है, परासरण दाब को समझना जरूरी है। जब तक ये समझ में नहीं आए तब तक कुछ भी नहीं आएगा, है ना। परासरण और विसरण दो शब्द आपने सुने होंगे। परासरण क्या होता है? कोई भी पदार्थ अगर आपने तनु और सांद्र लिए हैं तो आप देख सकते हैं। होली तो सब खेलते हैं, सब खेलते हैं ना, सबको अच्छा भी लगता है। होली में हम क्या करते हैं, होली में हम कलर लेते हैं, उसको पानी में डाल देते हैं, अपन हाथ से थोड़ी ना मिलाते हैं। जैसे ही आपने उसके अंदर डाला वो पूरा कलर उसके अंदर घुल जाता है, यानी कलर जो था वो सांद्र था और पानी तनु था। सांद्र से तनु क्या हुआ, सांद्र से तनु क्या हुआ, ये था आपका विसरण, जिसमें किसी बाह्य दल, किसकी प्रेशर की कोई आवश्यकता नहीं है। इसे कहते हैं पूरी तरह से फैल जाना। अब सेकंड, अगर अपन सब किशमिश खाते हैं ना, सबको बहुत पसंद है, खाते हैं ना, तो मम्मियाँ क्या करती है, ऐसे कहती हैं कि कच्चा जो किशमिश होता है यूं ही पे नहीं खाना चाहिए, भिगो कर खाओ तो वो ठंडा रहता है। तो किशमिश को भिगो देती है पानी में। किशमिश भी सूखी सूखी सी होती है, होती है, लेकिन जैसे सुबह देखते हैं ना फूली फूली नजर आती है। क्या हुआ भाई, किशमिश जो थी उसके अंदर सांद्रता ज्यादा थी और पानी में जैसे ही रखा तो किशमिश ने पानी को अपने अंदर खींचना शुरू कर दिया, तो वो क्या हो गया, तनु विलयन से किस तरफ गया, सांद्र, सांद्र से तनु विसरण पूरा फैल जाता है और तनु से सांद्र परासरण कहलाता है। एक बात और, बायोलॉजी वाले बच्चे जो है परासरण को वहां भी पढ़ते हैं तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं। बेटा यहाँ कंफ्यूजन नहीं है, वही चीज वो बता रहे हैं वही यहाँ पर Chemistry में है, केवल इतना ही अपन बोलते वक्त फर्क आ जाता है कि तनु विलयन से सांद्र विलयन की ओर। यहाँ इतना ध्यान रखना कि अगर कणों की संख्या ज्यादा है तो वो सांद्र है और कणों की संख्या कम है तो तनु है, तो तनु होगा वो किस तरफ जाएगा, सांद्र की तरफ ही तो जाएगा, तो वो क्या हो गया, परासरण। अब तो समझ आया, बात क्लियर हो गई। तो परासरण क्या है उसकी परिभाषा आपके सामने कुछ इस प्रकार है कि जल के अणुओं का अर्ध पारगम्य झिल्ली द्वारा सेमी परमेबल मैन, यानी कि अपने पास सेमी परमेबल मेम्ब्रेन से होकर कम सांद्रता वाले विलयन से अधिक वाले विलयन की ओर चलना परासरण कहलाता है। एस पी एम शॉर्ट में बोलते हैं, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन। ओके, बात क्लियर हो गई। चले चले जी आगे देखो क्या कहता है। जब दो भिन्न भिन्न सांद्रताओं वाले विलयनों को किसी भी पारगम्य झिल्ली द्वारा अलग किया जाता है तो विलायक जल के अणु तनु विलयन से सांद्र विलयन की ओर गति करता है, अर्ध पारगम्य झिल्ली से होता हुआ। क्या कह रहा है कि आपने एक पर्दा लगा दिया और उसमें छोटे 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 छिद्र हैं, उसमें से पदार्थ को गुजरना है। अगर जो उस कणों को उस झिल्ली को पार कर गया तब तो सेलेक्टिव है, वो गया, जो नहीं वो वहीं पर रुक जाता है। तो ये झिल्ली जो अर्ध पारगम्य है, यानी सभी के लिए पारगम्य नहीं है, अर्ध है यानी आधे कणों को ही जाने देती है, सबको नहीं। क्लियर? चले आगे, बात समझ में आ गई होगी। तो अब देखो उदाहरण के लिए किशमिश को जल में डालकर, तो ये तो मैडम ने बता दिया है, ये तो हमें आता है, पता है ना, हमने पहले सबसे पहले यही एग्जाम्पल लिया था। तो चलिए आगे चलते हैं फटाफट। आपकी स्क्रीन पर एक डायग्राम नजर आ रहा है, देखो जी ये क्या है, चीनी का विलयन है। क्या है? चीनी का विलयन है। इस चीनी के विलयन में आपने पानी के अंदर रख दिया तो धीरे धीरे देखो ये क्या हो गया, तनु हो गया। हो गया कि नहीं? ये तनु हो गया, ये तनु था और ये सांद्र।
अब ये तनु विलयन के कण किसके अंदर जा रहे हैं? सांद्र में। तो तनु से सांद्र की ओर जाना ही क्या कहलाता है? ऑस्मोसिस, राइट। अर्धपारगम्य झिल्ली से होता हुआ, ये अर्धपारगम्य झिल्ली है ना, दिखाई दे रही, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन। चले जी चले, ओके जी ओके, आगे चलते हैं। ये बात क्लियर? ओके। अर्धपारगम्य झिल्ली क्या होती है बच्चे? बहुत प्रकार की होती है, जिसमें से कुछ जो है वो आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि क्या अंडे की झिल्ली, किशमिश की, और किस किस की है? किशमिश की झिल्ली, अंगूर की झिल्ली, कैल्शियम फॉस्फेट की झिल्ली, कॉपर फेरोसाइनेट की झिल्ली। सबसे अच्छी झिल्ली किसकी होती है? कॉपर फेरोसाइनाइड की, राइट। जिससे क्या कहते हैं, जो किसी भी दो विलायक सॉल्यूशंस के बीच में यदि रख दी जाए तो वो कणों के जो इधर से उधर यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर गमन करने की जो स्थिति है उसको सेलेक्टिव कर देती है, यानी कि उसे वो सेलेक्ट करके ही आगे जाने देती है। अगर वो झिल्ली को पार कर गए तो वो सेलेक्टिव, नहीं तो वो सेलेक्टिव नहीं होंगे, राइट। अब पढ़ते हैं आगे कि परासरण के प्रकार कितने होते हैं। परासरण दो प्रकार का होगा, या तो सांद्र, या तो दो सॉल्यूशन ऐसा होगा जिसमें सांद्रता ज्यादा होगी, एक सांद्रता कम होगी, राइट। तो सांद्रता जिसमें ज्यादा होगी तो तनु से सांद्र तो परासरण, और बाह्य में क्या होता है कि इसी अर्धपारगम्य की झिल्ली की जरूरत नहीं है क्योंकि बाह्य में होगा यानी कि सांद्र किसमें जा रहा है, तनु में, तो वहां पर परासरण किसमें आ जाता है, विसरण के कॉन्सेप्ट में आ जाता है। तो दो ही प्रकार हैं इसमें, अंतः परासरण और बाह्य परासरण। क्लियर? चलते हैं आगे। सबसे पहले अंतः परासरण क्या होता है? इसमें अणु तनु विलयन से सांद्र विलयन की ओर गमन करते हैं, राइट। अपन ने किशमिश वाला एग्जाम्पल देखा ही था, ठीक है, तनु से सांद्र में चला गया तो अपने को क्लियर हो गई बात। अब आता है बाह्य परासरण। बाह्य परासरण में क्या होता है कि इसके अंदर सांद्र विलयन में से तनु विलयन की ओर जाता है। अगर आप इसका एग्जाम्पल देखना तो आज ही कर लेना। अंगूर तो सब खाते हैं, बड़े अच्छे लगते हैं, है ना। अंगूर खट्टे हैं लेकिन अच्छे हैं, है ना, तो वो अपने को खाने होते हैं। तो आज क्या करना, दो अंगूर उठाना और एक कटोरी में चीनी का घोल बना लेना। चीनी का घोल बनाया और उसमें अंगूर डाल देना। सुबह तो अंगूर देखोगे ना, पता है कैसा मिलेगा, चिपका हुआ बेचारा मर जाएगा वो, है ना। तो उसे अपन क्या करना है, ऐसी क्रिया क्या कहलाती है, बाह्य परासरण कहलाती है। क्योंकि अंगूर के अंदर जो सॉल्यूशन है वो क्या है आपका बच्चों, वो क्या है, तनु है, राइट। तो चलते हैं आगे, अंतः और बाह्य परासरण समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं परासरण दाब। बच्चों परासरण दाब क्या होता है?
जब कोई भी विलायक के कण सॉल्यूशन में जा रहे हैं, यानी कि तनु विलयन जो है, तनु सॉल्यूशन के जो कण हैं वो किसमें सांद्र की ओर जा रहे हैं, तो एक समय के बाद में वो जाना बंद हो जाते हैं। तो जो वहां पर दाब लगता है उसे हम क्या कहते हैं, परासरण दाब कहते हैं। तो ध्यान देंगे, किसी शुद्ध विलायक को अर्धपारदर्शी झिल्ली द्वारा अलग किया जाता है तो परासरण की क्रिया शुद्ध, शुद्ध विलायक से विलयन की ओर होने लगती है। इस परासरण की क्रिया को रोकने के लिए विलयन पर जो अतिरिक्त दाब लगाया जाता है उसे परासरण दाब कहते हैं, राइट। यानी कि ये क्या कह रहा है कि आपको विलयन की ओर क्या होता है, शुद्ध विलायक से विलयन की ओर कण आ रहे हैं, इस पर परासरण की क्रिया को रोकना है। यानी कि विलयन जो है, विलायक जो विलयन की तरफ आ रहा है उसे रोकना है। अगर आप उसे रोक रहे हैं तो वो क्या है, परासरण की क्रिया को कम करना, उसे हम क्या कहते हैं, परासरण दाब कहते हैं, राइट। बात समझ में आ गई। तो इसे एक फटाफट अपन डायग्राम से समझते हैं। देखो जरा, आपके पास में एक प्योर क्या है, सॉल्वेंट है, यानी कि ये शुद्ध विलायक है। क्या है भाई बच्चों, ये आपके पास शुद्ध विलायक है, ठीक है। और ये क्या है आपका विलयन, ठीक। अब ये कण इस तरफ आ रहे थे, आ रहे थे, आ रहे थे, हाँ या ना। तनु क्या है, सांद्र की ओर जा रहे हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ये परासरण की क्रिया हो रही थी। लेकिन जब एक स्थिति आएगी जब ये दोनों बराबर हो जाएंगे, दोनों तनु तनु हो जाएंगे, अब तनु सांद्र की ओर नहीं जाए तो उस समय विलायक के कण दाब लगाना शुरू कर देंगे, यहां पर आना बंद, यहां पर आना बंद कर दे, क्रॉस का निशान दिखाई दे रहा है ना, बंद कर दिया तो यहां पर ये कण कहेंगे अब मत आओ, बस बहुत हो गया, इतना ही। तो वो विलायक के कण जो सॉल्यूशन में उपस्थित हैं वो उसके ऊपर दाब डाल रहे हैं। तो दाब डालने को, इसी प्रेशर को हम क्या कह रहे हैं, इसी प्रेशर को हम क्या कह रहे हैं, परासरण दाब कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं बच्चों, परासरण दाब कह रहे हैं। बात समझ में आ गई होगी। यानी कि किसी सॉल्यूशन में उपस्थित विलायक के कण जब किसी, किसी शुद्ध विलायक पर क्या कहते हैं, रोक लगाते हैं, तो हम उसे क्या कहते हैं, परासरण दाब कहते हैं। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। चलिए जी आगे, अब देखो क्या लिखा हुआ है।
जब परासरण हो गया तो परासरण दो प्रकार का भी हो सकता है, अति परासरी और क्या भाई राजा बच्चों, अल्प परासरी। अति परासरी और अल्प। दो विलयन में से जिस विलयन का परासरण दाब अधिक होता है उसे अति परासरी। दो विलयन में जिस विलयन का ध्यान देना, और अल्प परासरी में विलयन किसे कहते हैं, जिसमें विलयन का परासरण दाब कम होता है। जब क्या होता है ज्यादा, तो क्या कहते हैं, परासरण दाब ज्यादा तो अति, और जब क्या कम तो क्या कहेंगे, अल्प परासरी कहते हैं। सांद्र विलयन का परासरण दाब अधिक होता है और तनु विलयन का परासरण दाब कम होता है। इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं, जरा ध्यान देना। आपके पास सांद्रता यानी कि एक कंसंट्रेट सॉल्यूशन है, अब आप उसमें परासरण दाब देखने की कोशिश करेंगे तो वो क्या करेगा, विलायक के कणों को अपनी तरफ आने से रोकेगा, कहेगा कि मैं पहले से ही ठीक हूं, हम दोनों इक्वल हो चुके हैं। सांद्र विलयन क्या करेगा, दाब ला लेगा, किसके ऊपर, विलायक की तरफ। कहेगा कि तुम रुको, मेरे में से विलयन को जाने दो, कणों को जाने दो। तो हम उसे कहेंगे क्या, अति परासरी। वहीं पर तनु विलयन जो होगा वो आसानी से क्या करेगा, विलयन के अंदर जाना शुरू रहेगा, तो वहां परासरण दाब क्या लगेगा, कम लगेगा। इसे आप ऐसे समझ सकते हैं, अगर आपके पास ये एक मेम्ब्रेन लगी हुई है और एक तरफ सांद्र विलयन है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये दाब ज्यादा डालेगा, तो ये हुआ अति परासरी, और ये वाला जो है इस तरफ तनु विलयन है, तो तनु जो है इस तरफ दाब कम डालता है, तो ये हुआ अल्प परासरी। ओके जी, ओके, बात समझ में आ गई होगी। चलते हैं आगे। अब अगला टॉपिक है व्युत्क्रम परासरण। व्युत्क्रम परासरण का मतलब परासरण के विपरीत। अगर आपको कोई दाब डाला जा रहा है, जैसे अपन देखते हैं कि अपने पास क्या है, एक सॉल्यूशन है जिसके अंदर अपने पास तनु और सांद्र दोनों विलयन है। अब तनु विलयन सांद्र की ओर जाएंगे, इट्स अ कॉल्ड परासरण ओस्मोसिस। क्लियर? अगर ये क्लियर हो गया है तो अगर आप जबरदस्ती बाह्य दाब डाल रहे हैं और परासरण को रोक रहे हैं, वो परासरण दाब नहीं है, आप बाहर से डाल रहे हैं। अगर ऑटोमेटिक संतुलन हो जाए और उसके बाद में वो रुकता है तो वो परासरण दाब है। लेकिन अगर आप ऊपर से कोई यांत्रिक प्रेशर डाल रहे हैं, इसका मतलब परासरण के विरुद्ध कार्य किया जा रहा है, जिसे हम व्युत्क्रम परासरण कहते हैं, जो कि आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर क्या है, तनु विलयन सांद्र की ओर जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर, वो आराम से जा रहा है, जा रहा है ना, आराम से उस तरफ जा रहा है, कोई इशू नहीं है। लेकिन अब आपने क्या किया, फोर्सफुली यहाँ से क्या किया, डालना शुरू किया, जबकि ये सांद्र ही है अभी भी, फिर भी आप इस क्रिया को अगर रोक रहे हैं तो अपन क्या देखेंगे, अपन देखेंगे कि ये जो क्रिया हो रही है वो क्या है, परासरण के विरुद्ध है, जिसे अपन रिवर्स ऑस्मोसिस कहते हैं। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी, अच्छे से आ गई तो जल्दी से शुरू करते हैं आगे। परिभाषा आप देख सकते हैं कि शुद्ध जल और अशुद्ध जल को अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा पृथक करने पर परासरण की क्रिया शुद्ध से अशुद्ध की ओर होने लगती है। ठीक बात है। अब क्या कह रहा है कि अशुद्ध जल जो है उसमें लगने पर परासरण की क्रिया विपरीत दिशा में लगती है, जिससे अशुद्ध जल शुद्ध जल में बदलने लगता है। इस क्रिया को व्युत्क्रम परासरण कहते हैं। जैसे अपने पास नमक का विलयन है और उसमें से नमक को अलग करना है और जल को अलग करना है, तो वहां पर नमक के विलयन से शुद्ध जल को प्राप्त करना क्या कहलाता है, व्युत्क्रम परासरण कहलाता है। नमक के जो विलयन है उसमें से शुद्ध जल को प्राप्त करना क्या कहलाता है, व्युत्क्रम परासरण कहलाता है। तो शायद बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी कि आज अपन ने क्या क्या पढ़ा है। बच्चों ये पूरा थ्योरेटिकल टॉपिक जो है विथ गणितीय जो डेरिवेशंस थे वो मैंने पूरे कराए हैं। अब इनके जो न्यूमेरिकल्स हैं वो आपको मैं आपकी होमवर्क डिस्क्रिप्शन पर जाकर आप ले सकते हैं। इसके हिमांक, अवनमन, क्वथनांक, उन्नयन, परासरण दाब के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सब मिलेंगे। सबसे पहले परासरण दाब का जैविक महत्व क्या होता है। जनरली बच्चों हम सब जानते हैं कि अपने शरीर में पदार्थ जो होते हैं उपयोगी होते हैं। अपने शरीर में रक्त में रक्त भी है, रक्त के साथ पानी भी है, राइट। अपने शरीर में से पानी जब बाहर निकलता है तो केवल पानी ही होता है, उसमें आवश्यक पदार्थ नहीं होते हैं। वो किस प्रेशर से काम करता है, तो कहा गया कि वो परासरण की क्रिया से कार्य होता है, क्योंकि हमारे शरीर में कई कोशिकाएं हैं, हमारा शरीर कोशिकाओं का जाल है। तो कोशिकाएं जो हैं वो एक प्रकार से किसका काम करती है, जैसे परासरण की क्रिया में अर्धपारगम्य झिल्ली होती है, वैसे ही हमारे शरीर में कोशिकाएं भी किसका कार्य करती है बच्चों, अर्धपारगम्य झिल्ली का कार्य करती है। अतः है अपन लोग जब इसको पढ़ते हैं तो जैविक महत्व अपने शरीर में है, ऐसे पौधों में भी है। पौधे जो होते हैं उनकी जड़ें जो होती है वो मिट्टी में होती है और मिट्टी से वो पानी खनिज लवणों को अवशोषित करती हैं और टिप तक पहुंचा देती है प्लांट के, राइट। और वो क्रिया भी परासरण के कारण ही संपन्न होती है। तो वो सब चीजें अभी आपके सामने आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। पौधे एवं जीव जंतु जो हैं, पौधे जो हैं अपन ने देखे कि अपने पास पौधे और जंतुओं का शरीर अनेक संख्यक कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। इनमें द्रव भरा होता है जिन्हें कोशिका द्रव्य कहते हैं। इन कोशिकाओं की दीवारें एक अर्धपारगम्य झिल्ली का कार्य करती है, जो मैंने अभी बताया है आपको। यह झिल्लियां अपने में से जल का ही प्रवाह होने देती है, इन सबको रोक लेती है। किनको बेटा? प्रोटीन, एंजाइम्स, अपने शरीर के जो आवश्यक महत्वपूर्ण पदार्थ हैं, वैसे प्लांट्स में भी होते हैं। अर्थात जल का भूमि से पौधों की जड़ों में और फिर पौधों की जड़ों से पौधों के तनों तक उसका प्रवाह परासरण की क्रिया से ही होता है। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी मेरे छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों को। जल्दी से कमेंट और लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें भाई, ताकि समय पर आपको सारे नॉलेजेबल वीडियोस मिलते रहें। चलते हैं आगे, आप पढ़ेंगे अपन परासरण दाब। वैसे तो हमें पता है परासरण दाब क्या होता है। जब शुद्ध विलायक के कण तनु विलयन जो होता है वो क्या होता है, सांद्र विलयन की ओर गमन करता है, उसके कण गमन करते हैं, तो यह क्रिया परासरण कहलाती है। और विलायक के कणों को जब विलयन से आने के लिए रोका जाता है तो उसे हम परासरण दाब कहते हैं, राइट। तो अपने पास कुछ इस प्रकार परिभाषा देखो जी। अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा विलायक से पृथक किए गए विलयन में विलायक के प्रवेश को रोकने के लिए एक आवश्यक बाह्य बल या दाब लगाया जाता है, जिसे परासरण दाब कहते हैं। इसे पाई से रिप्रेजेंट करते हैं, इसे एक अणुसंख्यक गुणधर्म कहा गया है। ये मेरे बच्चों को पता है कि परासरण दाब भी एक अणुसंख्यक गुणधर्म है, क्योंकि परासरण दाब भी क्या होता है, विलय के कणों पर निर्भर करता है। विलय के कण यानी कि कोई ठोस पदार्थ मिला जाए तो सांद्र हो गया, कम मिलाया तो तनु हो गया, तो कणों पर निर्भर कर रहा है कि नहीं? बिल्कुल, इसीलिए परासरण दाब भी एक क्या है बच्चों, अणुसंख्यक गुणधर्म है, राइट। तो अब चलते हैं अपन अपने टॉपिक पे कि अपने को आज किस नियमों को पढ़ना है और वो नियम जो है वो अणुसंख्यक गुणधर्म से किसे को रिलेट करते हैं। तो फटाफट शुरू करते हैं बिना टाइम को कंज्यूम किए।
परासरण दाब के नियम। बच्चों जैसे अपन ने इलेवेंथ क्लास में गैसों के लिए नियम पढ़े थे, क्योंकि मैं यहाँ गैसों का यूज क्यों कर रही हूँ, शब्द मैंने क्यों लिया, क्योंकि दाब जहाँ आता है वहां गैसेस ही होती हैं, क्योंकि बाकी जो प्रेशर होता है ठोसों और द्रवों में वो कम होता है, पर गैस जो होते हैं जब भी गैसेस शब्द का यूज किया जाता है वहां दाब शब्द आ जाता है, दाब का इफेक्ट होता है। तो यहाँ पर जब अपन गैस के नियम पढ़ रहे थे, बॉयल का नियम, चार्ल्स का नियम, आवोगाद्रो नियम, वैसे ही परासरण दाब को कोरिलेट किया वॉन्ट हॉफ नामक वैज्ञानिक ने और कुछ नियम प्रस्तुत किए जो कि आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार नजर आ रहे हैं कि परासरण के नियम जो हैं वो तीन हैं बच्चों, बॉयल वॉन्ट हॉफ नियम, चार्ल्स वॉन्ट हॉफ नियम और आवोगाद्रो का वॉन्ट हॉफ नियम। जैसे वहां पर आपने पढ़ा था ना चार्ल्स का नियम, बॉयल का नियम और आवोगाद्रो नियम, ठीक ठीक उसी प्रकार से अपने को यहाँ पर वैसे ही पढ़ना है। वहां पर बॉयल का नियम क्या था आपको पता है तो फटाफट कमेंट में लिखो जल्दी जल्दी सब बच्चे तीनों नियमों को फटाफट कमेंट में बताओ कि आपने इलेवेंथ में क्या पढ़ा है, ताकि आपको ट्वेल्थ में वो बात समझ में आ जाए, राइट। तो चलो शुरू करते हैं अपना पहला नियम। पहला नियम बॉयल, बॉयल यानी ताप, ठीक है। तो बॉयल क्या कहता है? बॉयल कहता है कि किसी स्थिर ताप पर, किसी स्थिर दाब पर विलयन का परासरण दाब उसकी सांद्रता के क्या होता है जी, समानुपाती होता है। तो आपकी स्क्रीन पर लिखा गया है तनु विलयन का परासरण दाब विलयन की सांद्रता के अनुक्रमानुपाती यानी समानुपाती होता है, जिसे हम पाई समानुपाती सी, हम पाई बराबर क्या लिख सकते हैं, के सी भी लिख सकते हैं। बच्चों सांद्रता सी को हम सब जानते हैं कि सांद्रता मतलब क्या होती है, मोल पर लीटर, यानी कि विलय के मोलों की संख्या बटा विलय का आयतन, यानी कि विलयन का आयतन। एक लीटर आयतन आयतन में उपस्थित क्या होते हैं, मोलों की संख्या, विलय के मोलों की संख्या उसकी सांद्रता कहलाती है। तो सी की जगह अपन लोग क्या लिख सकते हैं बच्चों, अपन लिख सकते हैं क्या, अपन लिख सकते हैं एन अपॉन वी. बात समझ में आ गई, ये तो टॉपिक क्लियर हो गया है। जल्दी से फटाफट इसको उतारेंगे ताकि बात समझ में आ जाए। क्लियर? ओके जी, ओके, चलते हैं आगे। अब पढ़ते हैं अपन अगला दूसरा नियम जो है अपना चार्ल्स का नियम। चार्ल्स का नियम क्या कहता है? चार्ल्स का नियम कहता है, जैसे वहां पर वो कहता है कि कोई भी दाब जो है वो किसके समानुपाती होता है, तो यहाँ बताया गया है कि किसी भी विलयन का परासरण दाब इसके ताप के समानुपाती होता है। तो क्या कहता है कि स्थिर सांद्रता पर किसी तनु विलयन का परासरण दाब उसके परम ताप के समानुपाती होता है, यानी पाई समानुपाती टी, पाई बराबर समानुपाती स्थिरांक के टी। के एक क्या है, नियतांक ना बोलकर आप इसे क्या बोलेंगे बेटे, स्थिरांक तो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि नियतांक की वैल्यू फिक्स होती है, पर यहाँ पर वैल्यू फिक्स नहीं है, राइट। तो ये है आपका एक स्थिरांक। तो बात समझ में आई, बॉयल का नियम क्या कहता है, पाई समानुपाती सी। चार्ल्स का नियम क्या कहता है, पाई समानुपाती क्या, टी। दोनों नियम क्लियर हो गए। अब आता है आवोगाद्रो नियम। जो आवोगाद्रो नियम क्या कहता है बेटे कि तनु विलयनों के ताप व परासरण दाब समान है तो विलयन के समान आयतन में विलय के मोलों की संख्या भी समान होती है। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी कि अपने पास क्या है, अगर कोई भी आयतन में है तो अपन देखते हैं कि इकाई आयतन में जितने मोल हैं, दूसरा पात्र लेंगे तो उसके भी इकाई आयतन में उतने ही मोल होंगे, तो परासरण दाब भी दोनों का बराबर चलेगा। तो हमेशा अपन देखेंगे कि पाई वन बराबर क्या होता है, पाई टू होता है। ये आवोगाद्रो जैसे वहां पे लिखा था ना कि अपन देखते थे कि किसी भी इकाई आयतन में मोलों की संख्या क्या होती है, इक्वल होती है, तो वी समानुपाती एन पढ़ाई था ना। आप सब कमेंट में लिख रहे हैं, सही लिख रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट है। तीनों नियम आप लोगों को पता है। ये बहुत अच्छी बात है कि मेरे बच्चों को आता है, क्योंकि मेरे बच्चे अच्छे हैं और होशियार हैं, राइट बच्चों। तो फटाफट इन तीनों नियमों को अब अपन एक साथ लिखकर अपन देखेंगे कि परासरण दाब जो है वो अणुभार से किस प्रकार संबंध प्रदर्शित करता है। तो फटाफट शुरू करते हैं। अपन लिखते हैं कि अपने को पता है कि बॉयल के अनुसार बच्चों, किसके अनुसार बच्चों, बॉयल के अनुसार, बॉयल के अनुसार क्या, बॉयल के अनुसार पाई समानुपाती सी, और चार्ल्स के अनुसार राजा, चार्ल्स के अनुसार क्या, समीकरण एक हो गई पाई समानुपाती टी, समीकरण दो। समीकरण एक व दो से आपको याद है ना हम क्या कर रहे हैं, हम कह रहे हैं परासरण दाब और उसके मोलर द्रव्यमान या अणुभार से किस प्रकार कनेक्ट होता है, वही ज्ञात कर रहे हैं। तो ध्यान देना, इसका क्वेश्चन आता है बच्चों। तो अपन देखते हैं कि पाई बराबर क्या आ जाएगा, पाई समानुपाती एक और दो से क्या हो गया सी टी, या हम लिख दें पाई बराबर आर सी टी। बेटे आर क्या है यहाँ पर, बेटा आर यहाँ पर क्या है, गैस स्थिरांक है, गैस स्थिरांक है। क्यों है गैस स्थिरांक, क्यों यूज किया, क्योंकि हम जानते हैं कि आर गैसों के लिए, तो दाब भी तो गैसों के लिए ही यूज हो रहा है, राइट। जैसे आदर्श गैस समीकरण नहीं थी पीवी बराबर एनआरटी, तो वैसे ये है सी आर टी, राइट बच्चों। तो आप देखो भाई, पाई बराबर आर सी टी, या फिर हम इसको यूं लिख सकते हैं कि अपने पास जो सी है उसकी जगह अपन क्या लिख सकते हैं बच्चों, ध्यान देना, सी बराबर हम लिख सकते हैं एन अपॉन वी, तो अपन लिख सकते हैं pi is equal to N upon V R T. ठीक है बच्चों, यहाँ पर एन क्या है सब बताएंगे, सबको पता है मोलों की संख्या, और मोलों की संख्या बराबर क्या होता है बच्चों, मोलों की संख्या बराबर होता है विलय का भार बट्टा विलयन का क्या, एन बराबर क्या है, सॉरी, विलय का भार बट्टा विलय का अणुभार, राइट। याद आ गया, याद आ गया, याद आ गया, विलय का ही क्या बच्चों, अणुभार। क्लियर, डन जी डन। तो अपन यहाँ एन विलय के लिए यूज कर रहे हैं तो वो क्या होगा, W two M two. Okay, <clears throat> ये बात क्लियर हो गई। तो अपन यहाँ क्या लिख सकते हैं, पाई बराबर क्या बच्चों, एन की जगह क्या लिख सकते हैं, W two upon M two into V ऊपर आर टी। अब यदि अपने को क्या है, मोलर द्रव्यमान और परासरण दाब में रिलेशन यानी मोलर द्रव्यमान निकालना है तो एम टू बराबर क्या लिख सकते हैं आप, डब्ल्यू टू गुणा आर गुणा टी बटा क्या, एम टू तो चला गया तो यहाँ आएगा पाई इंटू we. बात समझ में आ गई होगी, इससे क्वेश्चन आता है और ये संबंध भी पूछा जाता है कि परासरण दाब और गैस स्थिरांक जो होता है वो किस प्रकार से कोरिलेट करते हैं, तो पाई बराबर आर सी टी या सी आर टी, और यहाँ पर पाई इज इक्वल टू, अगर आपको अणुभार के साथ संबंध दिखाना है तो पाई एम टू बराबर W two into R into T बटा क्या, पाई इंटू we. क्लियर, बात समझ में आ गई हो तो फटाफट इसको नोट करेंगे, जल्दी से कमेंट करेंगे कि यस मैम, जल्दी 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 नोट करेंगे, बारहवीं के बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, राइट। चलते हैं आगे। अब अपना अगला टॉपिक आता है बेटा, असामान्य मोलर द्रव्यमान। ये क्या होता है? असामान्य मतलब क्या, जो कि जितना नॉर्मल मोलर द्रव्यमान किसी का होता है उससे या तो कम हो जाना या फिर ज्यादा हो जाना, उसे हम कहते हैं असामान्य मोलर द्रव्यमान। जरा ध्यान से सुनो, हम लोग बहुत बार ऐसा कर देते हैं कि हम पढ़ते नहीं है टॉपिक को, पर चीजें जो भी आपकी बुक में दी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान से।
असामान्य मोलर द्रव्यमान का मतलब है कोई भी जिस, जिसका द्रव्यमान जितना है उतना ठीक है। लेकिन वॉन्ट हॉफ नामक वैज्ञानिक ने इस पर रिसर्च किया और कहा कि जब किसी भी विलायक में विलय को मिला दिया जाता है तो विलयन का जो वास्तविक मोलर द्रव्यमान होता है वो बदल जाता है, या तो अधिक हो जाता है या कम हो जाता है। और ये क्यों होता है? ये होता है किसी विलय के विलायक के साथ जुड़ने से या फिर उसके टूटने से ऐसा होता है। बात समझ में आई? तो देखिए जरा परिभाषा क्या कहती है। ऐसे मोलर द्रव्यमान जो सामान्य मोलर द्रव्यमान की तुलना में अधिक या कम प्राप्त होता है, असामान्य मोलर द्रव्यमान कहते हैं। ये विलय पदार्थ के विलयन में संगुणन यानी जुड़ना, दो अलग अभिकारक हैं वो आपस में जुड़ गए, एक ही उत्पाद बनाया, संगुणन। एक अभिकारक दो में टूट गया तो वो कहलाता है क्या? आपका वियोजन या आयनन। आयनन मतलब प्लस माइनस में टूट जाता है तो आयनन हो जाता है। क्लियर? तो अब देखो ये क्या कह रहा है। तो वॉन्ट हॉफ ने सबसे पहले इसके बारे में एक गुणांक दिया जिसे वॉन्ट हॉफ गुणांक कहते हैं, और इसके विलय के सहगुणन और आयनन की मात्रा भी ज्ञात की जा सकती है। विलय और विलायक जब अपन बात करते हैं तो उनकी मात्राएं अपन कैसे देख सकते हैं? तो इन्होंने कहा कि आई से रिप्रेजेंट करो वॉन्ट हॉफ गुणांक को, और प्रेक्षित अणुसंख्यक गुण बटा सिद्धांत यानी प्रयोग से जो प्राप्त हुआ वो, और थ्योरेटिकल जो वैल्यू है उसको अपन कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। साथ ही इसका फॉर्मूला ये भी होता है सहगुणन से सहगुणन के बाद बटा सहगुणन से पहले, या ये भी लिख सकते हैं उत्पाद बटा अभिकारक में अभिकारक और उत्पाद की संख्याएं। क्लियर? बात समझ में आ गई? तो सहगुणन के बाद सहगुणन से पहले। क्लियर हो गई बात? यस और नो? जल्दी से फटाफट क्लियर। आगे चलते हैं जी। अब अपन देखते हैं कि जब वॉन्ट हॉफ ने कहा कि अगर अपन आई की वैल्यू को चेक करें तो अपन देखते हैं कि अगर आई की वैल्यू क्या हो, एक है, यानी कि किसी भी रिएक्शन में एक आंसर आ रहा है वॉन्ट हॉफ गुणांक का, इसका मतलब उस वी, उस विलयन में विलय और विलायक में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, न तो वो आपस में जुड़े हैं ना ही उनका आयनन हुआ है, इसका मतलब उसका आंसर एक है। ठीक बात। सेकंड, कोई रिएक्शन आप कर रहे हैं तो यदि वो टूट गई है तो वॉन्ट हॉफ गुणांक का मान क्या होगा, एक से क्या होगा, एक से अधिक होगा। जैसे अपने पास NaCl है, यदि वो टूट गया Na plus और Cl minus में तो हो गया, या C six H five C double O H है बच्चों तो उसके दो मोल जुड़ गए। मैं आगे इसको क्लियर करके दिखाऊंगी, ये तो आ गया है तो मैं यहाँ पर लिख रही हूँ C six H five C double O का एच का होल ट्वाइस। यहाँ पर वॉन्ट हॉफ का मान जो है वो एक से ज्यादा है, यहाँ पर वॉन्ट हॉफ का मान एक से क्या है बच्चों, कम है। सही है, बात क्लियर हो गई होगी। इस स्थिति में संगुणन होता है। तो वॉन्ट हॉफ ने इसको अलग तरीके से भी डिफाइन किया, मैं आपको इसको समझा देती हूँ क्या कहा। जरा ध्यान दीजिए कि अपन क्या कह रहे हैं। तो अपन ने देखा कि अपने पास जो है, अपन सहगुणन के लिए वॉन्ट हॉफ का मान देखते हैं। सहगुणन के लिए, सहगुणन के लिए, सहगुणन मतलब जुड़ना, ठीक है। अपने पास क्या है, अपने पास C six H five C double O H है, इसके दो मोल अपन ने लिए और अपने पास प्राप्त हुआ C six H five C double O H का होल ट्वाइस। बच्चों यहाँ कितने अभिकारक हैं, यहाँ पर दो अभिकारक हैं। यहाँ उत्पाद कितना प्राप्त हुआ, एक। तो आई बराबर क्या होता है, आई बराबर होता है बच्चों क्या, सहगुणन, सहगुणन के बाद बटा सहगुणन से पहले। अब आप सोच रहे होंगे कि मैम आपको क्या पता चला, कणों की संख्या लिख दो, संख्या, ठीक है। अब जरा ध्यान दो, हमें कैसे पता चला, तो यहाँ दिख नहीं रहे दो और ये जुड़ गए तो सहगुणन तो लिखेंगे, यस और नो। तो यहाँ पर सहगुणन की मात्रा अपने पास क्या है, बाद में क्या है, सहगुणन होने के बाद क्या हुआ, एक, जबकि सहगुणन से पहले कितने थे, दो। तो बच्चों आई की वैल्यू कितनी आई, तो आई की वैल्यू आई कितनी, कम, किससे, एक से। यस और नो, क्लियर हो गई बात। यानी कि सहगुणन हमेशा तब हो जब होता है तो हमेशा वॉन्ट हॉफ गुणांक का मान एक से कम आता है। फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी से ताकि बात समझ में आ गई होगी जी। चलते हैं आगे, अब पढ़ते हैं अपन इसी के साथ वियोजन के लिए। वियोजन में क्या कहते हैं बच्चों, वियोजन में अपन देखते हैं कि अपने पास क्या है, अपने पास है NaCl is equal to Na plus plus Cl minus, आयनन हो गया। यहाँ पर आयनन से पहले कितने हैं, एक, अब उत्पाद में कितने हैं, दो। तो वॉन्ट हॉफ का मान अपने पास अपन क्या लिख देते हैं, आयनन के बाद और आयनन से पहले। क्लियर, आयनन के बाद और आयनन से पहले। तो बच्चों आयनन के बाद कितने हैं, दो कण हैं विलयन में, और आयनन से पहले कितना है, एक। तो बच्चों यहाँ पर आई की वैल्यू क्या आई है, आई की वैल्यू आपके पास आई है बच्चों कितनी, आई की वैल्यू आई है एक से ज्यादा। आयनन होते ही क्या हो जाता है, एक से। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन कंफर्म आता है संयोजन और वियोजन से, इसीलिए मैंने इसको तोड़कर आपके सामने रखा है। बच्चों अच्छे से पढ़ना, अच्छे से जहाँ समझ में नहीं आए मुझे वापस पूछना, मैं आपको बिल्कुल बताऊंगी। आप कमेंट में लिखकर जाना, मैं आपको अगले वीडियो में पक्का इसको पहले सॉल्व करके ही समझा के आगे बढ़ूंगी। ओके बच्चों, तो फटाफट देखिए जल्दी से जल्दी इसको आप लिखेंगे। अब चलते हैं आगे, अब अपन करेंगे इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आंसर्स, अपन करेंगे प्रैक्टिस। ओके, तो चलते हैं अपना पहला क्वेश्चन क्या कहता है। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी ताप पर शुद्ध बेंजीन का वाष्प दाब इतना है और ये इतना अवाष्पशील विद्युत अनअपघट्य ठोस को इतने ग्राम बेंजीन में घोला जाता है तो विलयन का वाष्प दाब होता है, ठोस का मोलर द्रव्यमान क्या होगा। जरा ध्यान दो ये क्या कह रहा है, वाष्प दाब पूछ रहा है। याद है विलयन का आपेक्षिक वाष्प दाब आप ज्ञात करके आए हैं, वो क्या था भाई, डेल पी अपॉन क्या, P naught one is equal to, अपने सामने क्या था, डब्ल्यू टू अपॉन क्या, M two into M one upon W one into thousand. यहां पर आपको ग्राम में ही दिया है तो हजार से गुणा तो बनता है। क्लियर। अब ये तो फॉर्मूला है बच्चों जो आपको पता होना चाहिए। अब आपको प्रश्न में दिया क्या गया है जरा ध्यान दो। बेंजीन, शुद्ध बेंजीन यानी कि पी नोड वन की वैल्यू कितनी दी है बच्चों, zero point zero sorry zero point eight five zero, साथ में ठोस ग्राम का 0.5 ग्राम अवाष्पशील विद्युत अपघट्य को इतने ग्राम बेंजीन में घोला गया है और विलयन का वाष्प दाब यानी P1 का वाष्प दाब क्या दिया है बच्चों, P1 यानी विलयन बेंजीन का ही तो हुआ, वो दिया है 0.845। ठीक है, अब ये कह रहा है कि अपने पास विलायक है, उसका भार यानी W2 M2, भार कितना दिया 0.5 ग्राम, M2 नहीं दिया है क्योंकि अपने को पता ही नहीं है कौन सा है ठोस पदार्थ। थर्ड, अपने को और क्या दिया है, अपने को दिया है किसका, बेंजीन का, यानी कि अपने को दिया है W1 और M1। W1 कितना दिया है बच्चों, W1 दिया है 39 में 78, 39 78, राइट, हाँ या ना? बिल्कुल जी बिल्कुल, ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ग्राम पर मोल।
यहां तक बात किन किन बच्चों को समझ में आ गई? जल्दी से कमेंट लिखो आपको क्या क्या पूछा गया है। जल्दी से इन सबको इसके अंदर आप लिखेंगे तो आपको आंसर मिलेगा क्या, फटाफट मुझे कमेंट में बताएंगे। मैंने ये सब लिख दिया है, क्या क्या पूछ रहा है वो सब आपको यहीं पर लिखना है। लिखेंगे फटाफट फटाफट फटाफट, तो जल्दी से आप लोग फटाफट मुझे बताएंगे। अब मैं थोड़ा सा यहाँ पर इसको इरेज करके, क्योंकि मुझे यहाँ पर जगह चाहिए थोड़ा सा, मैं देखती हूँ कि यहाँ पर मैं इसको लिख लेती हूँ। ठीक है जी, आओ अपन फॉर्मूला अपने पास है, अब अपन देख लेते हैं कि अपने को क्या क्या लिखना है। जरा ध्यान देंगे बच्चों, अपने पास क्या क्या दिया है। अपने को डेल पी की वैल्यू नहीं दी है, पर अपने को पी नॉट और ये दिया गया है। आप जानते हैं कि डेल पी बराबर क्या होता है बच्चों, डेल पी बराबर होता है P naught one minus P one, यानी आपके पास क्या दिया हुआ है, zero point eight five zero minus zero point eight four five, यानी आंसर आएगा zero point zero zero five, right. तो अपने पास एम टू मोलर द्रव्यमान पूछा है ना, एम टू बराबर क्या आएगा, एम टू बराबर अपन लिखेंगे पी नॉट की वैल्यू कितनी है बच्चों, जीरो पॉइंट क्या एट फाइव जीरो इंटू अपने पास क्या चाहिए एम वन डब्ल्यू टू, अच्छा दो मिनट, अच्छा ये रहा अपने पास डब्ल्यू टू, डब्ल्यू टू क्या चाहिए जीरो पॉइंट एक, तो ये पेन भी आप लोगों के जैसे चलते नहीं है, जीरो पॉइंट फाइव ग्राम इंटू अपने को क्या चाहिए एम वन, एम वन कितना भाई, एम वन कितना अपने को पता है, ये रहा आपका एम वन सेवेंटी एट, सही है, मोलर द्रव्यमान एम वन ही तो है, मोलर द्रव्यमान सेवेंटी एट और बेंजीन का भार वो दिया है ना सेवेंटी एट अपॉन क्या दिया है बच्चों, लास्ट में डेल पी की वैल्यू कितनी आ गई zero point zero zero five into क्या दिया है राजा थर्टी नाइन। क्लियर, आंसर आपको देखना है कितना आता है वन सेवेंटी ग्राम प्रति मोल। क्लियर हो गया बच्चों, बात समझ में आ गई होगी। जल्दी से जल्दी नोट करेंगे ताकि बात क्लियर हो जाए। ओके जी, क्लियर हो गया, पक्की बात, कोई दिक्कत तो नहीं किसी को? यस और नो, जल्दी बात करेंगे। चलें, चलो जी चलो, क्लियर आंसर आप चेक करेंगे, आपका आंसर सही आना चाहिए। चलते हैं आगे, जल्दी से करते हैं नोट। ओके, अब चलते हैं आगे। अब अपना अगला क्वेश्चन कौन सा है वो देखेंगे आप। अपना अगला क्वेश्चन है, एक पात्र में इतना ग्लूकोज घुला हुआ है और एक केजी विलायक में इसको घोलने पर इतने बार यह ताप पर उबलने लगता है, तो केबी का मान बताओ। अपने को क्या चाहिए भाई, अब मैं फटाफट बता रही हूं, आप ध्यान देना। आपको क्या क्या दिया है, ग्लूकोज दिया है और आपको विलायक की मात्रा दी है, आपको केबी चाहिए। बच्चों जरा ध्यान देना, केबी बराबर क्या, केबी हम लोग यूं कह दें या तो अपने पास क्या है भाई, अपने पास अपन यूं लिखते हैं, अपने को क्या चाहिए, अपने को चाहिए भाई डेल टी बी बराबर के बी डॉट एम मोललता, है ना। हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, डेल टी बी बराबर के बी गुणा डब्ल्यू टू अपॉन क्या, अपने पास क्या था, डब्ल्यू टू के नीचे क्या लिख सकते हैं, के बी गुणा W two upon M two into W one. Clear, बात समझ में आ गई। अब ये तो था अपने मोललता का फॉर्मूला, अपने को पता है। तो अब अपने को क्या क्या दिया हुआ है जरा वो फटाफट लिख लेते हैं। अपने पास क्या क्या है, अपने पास दिया हुआ है ग्लूकोज, और ग्लूकोज को किसमें घोला गया है, जल में। तो ग्लूकोज क्या है आपका विलय, और जल क्या है विलायक। तो फटाफट देखो जल्दी से जल्दी फटाफट क्या क्या दिया हुआ है। आपको के बी दिया हुआ है, आपको डब्ल्यू टू दिया हुआ है, आपको एम टू दिया हुआ है, आपको डब्ल्यू वन भी दिया हुआ है। दिया हुआ है क्या, फटाफट देखो। के बी कितना दिया है 0.52, आपको डब्ल्यू टू कितना दिया हुआ है 18 ग्राम। यस और नो जल्दी बताओ। एम टू कितना दिया हुआ है 180 दिया हुआ है क्या, हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी बिल्कुल दिया हुआ है। ये रहा एक पात्र में 18 ग्राम ग्लूकोज का आपने को क्या लिखना है भाई, अच्छा यहाँ नोटेड नहीं है, अपने को दिया है ग्लूकोज का भार जो होता है वो बेटा 180 होता है, ठीक है, 180 ग्राम, ठीक है, प्रति मोल। अब अपने पास डब्ल्यू वन जो है वो कितना दिया बेटा, 1 केजी। जल्दी से आओ, जल्दी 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 कर लेते हैं। तो सबसे पहले अपने को जानते हैं अपन डेल टीबी जो है उसके बराबर क्या होता है अपने पास, अपने पास होता है TB minus T naught B. Clear, बता समझ में आ गई बात ये, ओके डन। तो अब अपन क्या करेंगे, सबसे पहले अपने को इस फॉर्मूले से क्या निकालना है, टीबी निकालना है, डेल टीबी निकालना है, क्योंकि अपने पास क्या है, अपने पास दिया हुआ है, अपने को निकालना क्या है, टीबी निकालना है। क्या निकालना है भाई, टीबी निकालना है। तो अपन देखते हैं कि del TB plus T naught B, ठीक है, और टी नॉट बी जो है आपका टी नोट बी ये क्या है, शुद्ध ताप है, शुद्ध क्वथनांक है, तो वो कितना होता है बच्चों, आपका होता है तीन सौ तिहत्तर पॉइंट वन फाइव। याद है आपको केल्विन में मैंने कल बताया था। तो जल्दी से आप फटाफट इसमें इसका आंसर लिखेंगे, जल्दी से निकालेंगे कि आपके पास क्या क्या दिया है। One five two K B into W two कितना दिया है भाई, अट्ठारह, नीचे आपको क्या दिया गया है एम टू एक सौ अस्सी गुणा विलायक एक, ठीक है। तो आंसर फटाफट सब कमेंट में बताएंगे कि क्या आएगा, जल्दी से नोट करके समझाएंगे, जल्दी जल्दी बताएंगे बच्चों, प्लीज फटाफट आंसर बताओ क्या आ रहा है। तो फटाफट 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 जल्दी से बताएंगे कि आपके पास आंसर कितना आता है। आपके आंसर आता है zero point zero five two, right. अब ये आया है आपके पास क्या बच्चों, डेल टीबी, ये आपको पता ही है। तो टीबी बराबर क्या हो जाएगा, C three seven three point five plus zero point zero five two, zero point zero five two. तो फटाफट आंसर लिखेंगे जल्दी से क्या आया है मुझे कमेंट में लिखकर बताएंगे और जल्दी से इस क्वेश्चन को हल करेंगे। ओके जी, ओके, चलते हैं आगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। 45 ग्राम एथिलीन ग्लाइकोल को 600 ग्राम जल में घोला गया है, तो गणना करो ये कितना प्रकार। ये क्वेश्चन आपको करना है, ये आपका होमवर्क है, ये डिस्क्रिप्शन में भी जाएगा, आपको वहां से होमवर्क लेना है। सेकंड क्वेश्चन एक और है, उसको भी फटाफट आप जल्दी से स्क्रीनशॉट लेंगे, आप डिस्क्रिप्शन में जाके ले लेंगे, ज्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि वहां से आपको कमेंट में भी ऑप्शन मिलेगा ताकि आप उसका आंसर वहीं पर लिख सकें। तो जाकर के जरूर ये होमवर्क ले लें और नेक्स्ट क्लास में जब मैं आऊँ उससे पहले प्लीज आप लोग ये सब कर लेना। आपका सेकंड चैप्टर पूरा क्लियर हो चुका है और अच्छे से आप उसको कर सकें, राइट बच्चों। तो जब तक मैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ आती हूँ तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए और मन लगाकर पढ़ते रहिए। Thank you.